ओके, आवाज़ सही आ रही है सभी को? पहले कंफर्म कर दो, अगर आवाज़ सही आ रही है तो वो बता दो मुझे, ठीक है। Is my voice audible? क्या सभी को आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही है या कोई आवाज़ में इशू है तो वो भी बता दें। आवाज़ क्लियर है सभी को? तो आज का लेक्चर स्टार्ट करेंगे बच्चों, जल्दी जल्दी जुड़ जाएं सेशन से, ठीक है। आज का जो टॉपिक है हमारा RIVER ENGINEERING का टॉपिक है, और RIVER ENGINEERING का पार्ट वन अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो पार्ट वन आप देख सकते हैं, ठीक है। पार्ट वन अवेलेबल है तो आप इसलिए RIVER ENGINEERING के पार्ट वन को एक बार चेक कर सकते हैं। क्लियर है? क्लियर क्लियर। चलो देखो, आज का जो सेशन है RIVER ENGINEERING के ऊपर होगा, और RIVER ENGINEERING के अंदर हम लोग कुछ इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और इसके बाद RIVER ENGINEERING का टॉपिक हमारा लगभग समाप्त हो जाएगा, उसमें कुछ नहीं बचेगा जो हमें पढ़ना है। हमारे एग्जाम में जितना आ सकता है RIVER ENGINEERING में वो लगभग सभी एस्पेक्ट्स हम कवर कर लेंगे, ठीक है। लगभग सभी एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे, देखते हैं। तो पिछले लेक्चर का हल्का सा रिवीजन कर दें, वैसे तो सभी लोग देख चुके होंगे प्रीवियस लेक्चर्स, ठीक है। पिछला लेक्चर आप सभी लोगों ने देखा होगा, तो हल्का सा एक रिवीजन भी दूंगा और उसके बाद आगे बढ़ेंगे, ठीक है। एक हल्का सा रिवीजन होगा और उसके बाद आगे बढ़ेंगे, क्लियर। तो <clears throat> सभी ग्रुप्स में शेयर कर दें, ठीक है। ये डिटेल्ड लेक्चर है, डिटेल्ड लेक्चर है ये, ठीक है। ये डिटेल्ड लेक्चर है, ठीक है। तो याद रखना ये डिटेल्ड लेक्चर है, इसमें पूरी चीज़ें एक्सप्लेन की जाएंगी, ठीक है। अभी हम लोग जो कोशिश कोशिश रखेंगे वो ये रखेंगे कि आज आपके RIVER ENGINEERING पार्ट टू में सभी कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएं, ठीक है। सभी कॉन्सेप्ट्स आपके अच्छे से क्लियर हो जाएं। देखो आज का लेक्चर लगभग एक से दो घंटे का रहने वाला है, तो मैं सभी बच्चों से यही रिक्वेस्ट करूंगा जम के बैठें, पेन पेपर पेंसिल जो भी आप यूज़ करते हो अपने आराम से बैठे, तसल्ली से बैठे और पूरे टॉपिक को समझने की कोशिश करना, ठीक है। पूरे टॉपिक को समझने की कोशिश करना, मेरा यही एक मतलब आप लोगों को जो मैं कॉन्सेप्ट देने की कोशिश करूंगा आज, ठीक है, वो मेरी कोशिश ये रहेगी जितने भी बच्चे मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं जिनका RIVER ENGINEERING वीक है वो RIVER ENGINEERING वीक ना हो। तो अगर आपने पहले कभी जो पिछला पार्ट मैंने बनाया था अगर वो नहीं देखा है तो एक बार उसे भी देख लेना, लेकिन आज का पार्ट बिल्कुल डिफरेंट होने वाला है, ठीक है। तो आज का पार्ट बिल्कुल डिफरेंट होने वाला है, ध्यान रखना ये बात। चलो स्टार्ट करें, सभी लोग तैयार हैं? हम्म, सभी बच्चे तैयार हैं लेक्चर को अटेंड करने के लिए? ओके, हाँ, तो सभी बच्चे तैयार हैं, ठीक है, ठीक है। देखो एक बात बताऊं, एक बच्चा कह रहा है सर एडवांस की भी एक क्लास यूट्यूब पे कर दो। अगर आपको जो चीज़ें मैं पढ़ाने वाला हूँ अगर ये नहीं आती तो यही आपके लिए एडवांस है, और एडवांस में मैं क्या पढ़ाने जा रहा हूँ वो भी मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा इसी लेक्चर के थ्रू, ठीक है। इसी लेक्चर के थ्रू मैं आपको एडवांस भी दिखाने की कोशिश करूँगा, एडवांस बैचेस में क्या पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। चलो, तो बिल्कुल भी UKPSC-JE में बेनिफिशियल होगा, कैसी बात कर रहे हो विक्की सैनी? UKPSC-JE के लिए तो टॉपिक है ये, और Haryana SSC दोनों एग्जाम्स में RIVER ENGINEERING अलग से मेंशन है, और इसका एक सेक्शन बहुत कॉमन है जो बार बार पूछा जाता है, जिसका नाम है ग्रोनी, ठीक है, वो आज हम डिस्कस करेंगे। चलो देखो, पिछले लेक्चर में हम लोग क्या देख चुके थे, RIVER ENGINEERING हमने देखा था, सब लोगों को आइडिया है, RIVER ENGINEERING हमने देखा था। उसके बाद classification of river based on the topography ये हम देख चुके थे, रिवर की क्लासिफिकेशन देख चुके थे, रिवर कितनी तरह की होती है, ठीक है, ये सब हम देख चुके थे। जो मैं हल्का सा आप लोगों को बता देना चाहता हूं, रिवर जो प्लेन एरियाज में होती है, जब मैदानी क्षेत्रों में रिवर एंटर करती है तो रिवर का जो पाथ होता है वो इस तरह से होता है, जिसे आप सिनेसॉइडल पाथ भी बोलते हैं या सर्पीला आकार में भी प्लानीफॉर्म बोल सकते हो, तो उसे हम मेंडरिंग बोलते थे। This planiform is called meandering, ठीक है। तो मेंडरिंग और मेंडरिंग मैंने बताया था, उसका कारण भी मैंने एक्सप्लेन किया था, लेकिन उसके पहले मैंने रिवर के नेचर बताए थे, एग्रेडिंग नेचर, डिग्रेडिंग नेचर, ठीक है, रीजन फॉर डिग्रेडिंग, ये सब मैंने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया हुआ है आप लोगों के साथ। ये सारा आ, फाइल आप लोगों के पास मैंने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, जो भी मैं डिस्कस जो भी यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब देखो कॉज ऑफ मेंडरिंग भी हम डिस्कस किए थे। लास्ट में जो हमने रोका था लेक्चर वो यहां रोका था, ठीक है।
पैन कार्ड के नाम से जो व्यक्ति पूछ रहे हैं सर एई की क्लासेस भी चल रही है क्या, एक बार जरा ये लेक्चर पढ़ना, उसके बाद आप मुझे एक्सप्लेन करना सर एई में क्या डिफरेंट आता होगा, ठीक है। मुझे एक बार ये क्लास पढ़ना और मुझे एक्सप्लेन करना कि एई में क्या डिफरेंस आता होगा। ये क्लास हमारी यूट्यूब पे भी लाइव है, ठीक है, एप्लीकेशन में भी लाइव है, दोनों जगह हम लाइव पढ़ा रहे हैं फिलहाल। जो बच्चा एप्लीकेशन में डाटा बचाना चाहता है यूट्यूब पे आके भी देख सकता है, क्लियर, यूट्यूब पे भी आके देख सकता है, दोनों जगह वो इस चीज़ को देख सकता है। ओके ठीक है, यही क्लास भी चल रही है। बिल्कुल भाई, तुम एक बार पढ़ के तो देखो पूरा। पढ़ने के लिए देखो पेशेंस लगेगा, धैर्य लगेगा, आप उस धैर्य को बनाएं, फिर मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है, फिर मैं पढ़ाता हूँ। पहले एक कामनेस, एक रिलैक्स मोड में आते हैं और रिलैक्स मोड में आने के बाद हम पढ़ाई को शुरू करते हैं। जैसे मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि पढ़ने के लिए बच्चों बहुत पेशेंस की आवश्यकता होती है, ठीक है। बच्चा क्या सोचता है, कभी-कभी यूट्यूब पे आए हैं तो बस जल्दी-जल्दी चीज़ों को बताना शुरू कर दें। मैंने आपको बताया हमारे जो बैचेज अभी चल रहे हैं, Haryana SSC का बैच चल रहा है, हरियाणा जेई का बैच चल रहा है, यूके एस एस, UKPSC का बैच चल रहा है, ठीक है, एसएससी का बैच चल रहा है, तो आप एनरोल कर सकते हैं अगर आपको कंटेंट पसंद आएगा तो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। Let us start with today's topic, meandering parameter. सबसे पहले जो बच्चे नए हैं मैं उन्हें दोबारा से एक बार बता दूं, रिवर के अंदर मेंडरिंग, रिवर के अंदर जो मेंडरिंग होती है उसके कारण रिवर के अंदर रिवर्स ऑर्डर के बैंड क्रिएट हो जाते हैं, रिवर्स ऑर्डर के बैंड क्रिएट हो जाते हैं। क्या मतलब हुआ मेरी इस बात का, आप लोग देखेंगे ये वाला, ये वाला फाइल देखें, जो प्लेन रिवर है वो लगभग इस तरह से मूवमेंट करना शुरू कर देती है, प्लेन रिवर इस तरह से मूवमेंट करना शुरू कर देती है। ये जो रिवर्स ऑर्डर के बैंड बन रहे हैं, दिस इज कॉल्ड मेंडरिंग, इसे मेंडरिंग बोलते हैं, जिसमें रिवर सीधे ना चल के ये इस तरीके से मूव कर रही है। तो लगभग जितनी भी रिवर्स हैं, क्योंकि उनके जो साइड्स होती हैं वो आपकी कच्ची सॉइल की होती है, तो रिवर जितनी भी है वो स्ट्रेट चैनल में तो नहीं जाएंगी प्लेन एरियाज में, दे टेंड टू मेंडर, उनके अंदर मेंडरिंग का फिनोमिनन आता है। मेंडरिंग किसे बोलते हैं, मैंने बताया कि जब रिवर इस तरीके से सिनेसॉइडल पाथ में मूव करती है तो उसे हम मेंडरिंग बोल दिया करते हैं, ठीक है, या रिवर्स ऑर्डर के कर्व जब मिलते हैं क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। बात समझ आ रही है सभी को? हाँ, यूट्यूब पे है और कमेंट में पिन कर किया हुआ है। RIVER ENGINEERING का जो लेक्चर है वो कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है पहले ही, ठीक है, कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, आप चेक कर सकते हैं, ऊपर वो पिन किया हुआ है। लेकिन आज का लेक्चर और पिछले लेक्चर का बहुत ज्यादा कोरिलेशन नहीं है, आज का लेक्चर भी अगर आप देखेंगे पूरा समझ आ जाएगा, ठीक है, फुल डिटेल समझ आएगी, कोई इशू नहीं है। तो मेंडरिंग का मैंने बताया, रिवर के अंदर मेंडरिंग क्या होती है, इसका कारण भी हम देख चुके हैं कि जनरली जो एग्रेडिंग नेचर की रिवर होती है वहां पर मेंडरिंग देखने को मिल जाती है प्लेन एरियाज में। अब हम बात करते हैं आज बच्चों जो हमारा मेन पॉइंट है, मेंडरिंग बेसिकली आपकी दो, एक तो मान लो क्लॉकवाइज बैंड हो गया, ये रिवर ने क्लॉकवाइज बैंड लिया, और सेकंड एक एंटी क्लॉकवाइज बैंड लिया।
तो ये जो रिवर्स ऑर्डर के बैंड जब जुड़े तो ये कॉम्बिनेशन कहलाया meander. This combination is called meander. इसे हमने मेंडरिंग बोला। अब मेंडरिंग के कुछ पैरामीटर डिफाइन किए गए हैं जिसकी हेल्प से पता चलता है मेंडरिंग कितने मैग्नीट्यूड पर हुई है या किस लेवल पर मेंडरिंग हुई है रिवर के अंदर। तो उन पैरामीटर्स की स्टडी की जाती है, तो उन पैरामीटर्स की स्टडी की जाती है। नितेश चौहान, इरिगेशन की पीडीएफ हार्ड कॉपी में कैसे मिलेगी? इरिगेशन की पीडीएफ आपको इसी हफ्ते के अंदर हार्ड कॉपी में अवेलेबल कराई जाएगी। कोचिंग इंस्टीट्यूट पे आप कॉल करेंगे, अपना एड्रेस अपना सब सबमिट करेंगे वहां पे, तो फिर हम आपको हार्ड कॉपी शेयर करेंगे, ठीक है, ओके। बिल्कुल सारी रिकॉर्डेड ऐप, सारे रिकॉर्डेड वीडियो मैंने RIVER ENGINEERING का पार्ट वन आपकी एप्लीकेशन पर अपलोड कर दिया है, ठीक है। RIVER ENGINEERING का पार्ट वन आपकी एप्लीकेशन पर अपलोड कर दिया, तो जो यूट्यूब का लेक्चर है वो भी आपका एप्लीकेशन में अपलोडेड है, ठीक है। RIVER ENGINEERING का पार्ट वन मैंने पहले ही इरिगेशन के फोल्डर में जाके देखोगे अपलोडेड है। अब जैसे ये दूसरा पार्ट है ये भी अपलोड हो जाएगा, ओके। तो अभी डाउट्स नहीं ले रहा हूं मैं, ठीक है। अभी मैं चैट बॉक्स के अंदर जो आपके कमेंट्स हैं मैं उन्हें रीड नहीं कर रहा हूं, ठीक है। उसके बाद मैं आप लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है, पिछला लेक्चर नहीं देखा तो ये समझ आ जाएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहां पर इस बात की तो बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है कि हम लोगों ने अगर पिछला लेक्चर नहीं देखा तो अगला लेक्चर हमें नहीं समझ आएगा, ठीक है। लेक्चर पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा, उसकी चिंता हमें बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो उसकी चिंता बिल्कुल भी हमें नहीं करनी है। अगर हमने पिछला लेक्चर नहीं देखा है, ठीक है, तब भी हमें ये वाला लेक्चर समझ आ जाएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आज की कहानी को आगे बढ़ाते हैं बच्चों, ठीक है। तो आज की जो कहानी है उसे आगे बढ़ाते हैं, सब लोग बने रहें लाइव, ठीक है, एंड तक देखना RIVER ENGINEERING के लेक्चर को। सर इरिगेशन के लिए कौन सी बुक एमसीक्यू लगाने चाहिए? देखो एक इंजीनियर मुकेश राणा, अ, अभी मैं एक्चुअली क्या है ना, अभी आपको अगला एक डिटेल्ड सेशन लेंगे जिसमें आप दोबारा से मेरे क्वेरी करना। अभी मैं कंसंट्रेट करते हैं इस वाले टॉपिक पे, ठीक है, इस वाले टॉपिक पे कंसंट्रेट करते हैं, ठीक है। जो बच्चे पढ़ने चाह रहे हैं वो इस टॉपिक को जरा ध्यान से समझें। कॉजेस ऑफ मेंडरिंग हम लास्ट टाइम डिस्कस किए थे, क्या होता है। आज हमें डिस्कस करना है बच्चों मेंडरिंग पैरामीटर्स। आज का हमारा टॉपिक है मेंडरिंग पैरामीटर्स। अब सवाल ये उठता है मेंडरिंग पैरामीटर क्या है। कुछ मैंने बातें लिखी है जैसे मेंडर लेंथ, मेंडर विथ या मेंडर बेल्ट भी इसे बोलते हैं, टॉर्टोसिटी, मेंडरिंग रेशो और कट ऑफ रेशो। ये कुछ ऐसे पैरामीटर हैं जिससे हमें पता चलता है मेंडरिंग के बारे में, ठीक है। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे मेंडरिंग लेंथ क्या होती है, जब आप इस वाले बैंड को देखोगे ये हमारा जो क्लॉकवाइज बैंड शुरू हुआ है और इस वाले बैंड को देखोगे, ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज बैंड है, जहां पर क्लॉकवाइज बैंड की स्टार्टिंग हुई है और जहां पर एंटी क्लॉकवाइज बैंड एंड हुआ है, उन दोनों के बीच की जो एक्सियल लेंथ है, उन दोनों के बीच की जो एक्सियल लेंथ है उसे मेंडरिंग लेंथ बोलते हैं। उन दोनों के बीच की जो एक्सियल लेंथ है उसे मेंडरिंग लेंथ बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं उसे? मेंडरिंग लेंथ। तो याद रहेगा ये बात, मेंडरिंग लेंथ किसे बोला हमने? एक बार दोबारा सुन लेना, मेंडरिंग लेंथ किसे बोला? मेंडरिंग लेंथ बोला जो हमारा क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा वाला बैंड है। देखो ये वाला बैंड घड़ी की दिशा का है और ये वाला बैंड एंटी क्लॉकवाइज है। तो यहां ये स्टार्ट हुआ और जहां पे ये एंड हुआ, इन दोनों के बीच की लेंथ को हम क्या बोलते हैं? मेंडरिंग लेंथ। तो ये क्या कहता है? मेंडरिंग लेंथ क्या है बच्चों? बेसिकली मेंडरिंग लेंथ यह है वन मेंडर के लेंथ की, यह मेंडर की डायरेक्ट एक्सियल लेंथ या मेंडरिंग पॉइंट्स के बीच टेंजेंशियल डिस्टेंस को मेंडरिंग लेंथ कहते हैं। ये दो मेंडर के बीच की, दो मेंडर के बीच की डायरेक्ट लेंथ है या एक्सियल लेंथ है। दो मेंडरिंग पॉइंट ये यहां से शुरू हुआ और यहां से एंड हुआ, ठीक है। तो ये हमारी एक्सियल लेंथ जो है ये मेंडरिंग लेंथ है, ठीक है, अलोंग द एक्सिस, एक्सिस के अलोंग अगर हम देखेंगे तो। दूसरा पॉइंट कहता है मेंडरिंग विथ क्या है। मेंडरिंग विथ क्या है बच्चों? ये जो हमारा स्टार्ट हुआ है यहां पे, ये जो हमारा कॉन्केव एज स्टार्ट हुआ है और ये जो हमारा रिवर का अगला कॉन्केव एज है, ठीक है, यहां पर इन दोनों के बीच की विथ को हम मेंडरिंग विथ बोलते हैं। इन दोनों के बीच की विथ को हम क्या बोलते हैं? मेंडरिंग विथ। तो मेंडरिंग विथ क्या होती है? दो क्रमागत रिवर्स कर्व के आउटर पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस को मेंडरिंग विथ कहते हैं। जो दो क्रमागत रिवर्स कर्व हैं उनके बीच की डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं? मेंडरिंग विथ। तो यहां पर, यहां पर आपको साफ साफ देखने को मिल रहा है ये वाला पॉइंट और ये वाले पॉइंट का बीच का distance, this is called meandering. इसे हम क्या बोलते हैं? मेंडरिंग विथ। मेंडरिंग विथ का दूसरा नाम मेंडरिंग बेल्ट भी है। क्या बोल सकते हैं? This is also known as meandering belt. इसे मेंडरिंग बेल्ट के नाम से भी जानते हैं। तो मेंडरिंग बेल्ट क्या है? जो हमारे दो रिवर्स कर्व हैं उनके जो आउटर पॉइंट्स हैं, आउटर पॉइंट्स, आउटर पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस मेंडरिंग विथ या मेंडरिंग बेल्ट कहलाता है। क्लियर है पॉइंट? RIVER ENGINEERING का ये सेकंड पार्ट है, अभिषेक नोटियाल, RIVER ENGINEERING का ये सेकंड पार्ट है। क्लियर? RIVER ENGINEERING का ये सेकंड पार्ट है, ध्यान रखना। क्लियर है पॉइंट सभी को? तो मेंडरिंग विथ और मेंडरिंग लेंथ दो पॉइंट्स मैंने बताए हैं, मेंडरिंग विथ क्या होती है और मेंडरिंग लेंथ क्या होती है। ठीक है, मेंडरिंग विथ क्या होती है और मेंडरिंग लेंथ क्या होती है, दो पॉइंट्स मैंने अभी क्लियर किए हैं। यहां तक मेरे ख्याल से समझ आया होगा। अब आगे की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला हमारा है टॉर्टोसिटी। अगला हमारा है टॉर्टोसिटी। टॉर्टोसिटी एक रेशो है बच्चों, ध्यान रखना, टॉर्टोसिटी एक रेशो है जिसमें मेंडरिंग की जो एक्चुअल लेंथ है, जैसे सपोज करो ऐसे अगर मैं ड्रॉ कर रहा हूं, This is my meandering, यहां से लेके यहां तक जो एक्चुअल लेंथ है, जो एक्चुअल लेंथ है, ये, ये this is the actual length and this is the axial length. ये एक्सियल लेंथ है, ये क्या है, एक्सियल लेंथ, ठीक है। और ये जो लेंथ है ये अलोंग, ये अलोंग द मेंडर है, मेंडर के अलोंग है ये, this is along the meander. और अगर मैं तुमसे ये कहूं अलोंग द मेंडर मतलब आर्क लेंथ जो है, बेसिकली आर्क के अलोंग जो लेंथ है, मतलब जो कर्व्ड लेंथ है, इन दोनों के रेशो को, जो हमारा आर्क लेंथ है और जो हमारा एक्सियल लेंथ है, इन दोनों के रेशो को हम क्या बोलते हैं, टॉर्टोसिटी। इन दोनों के रेशो को हम क्या बोलते हैं, टॉर्टोसिटी। तो यह मेंडर की एक्चुअल लेंथ व उसकी एक्सियल लेंथ के रेशो को कहा जाता है। मेंडर की एक्सियल लेंथ और उसके बीच के रेशो को कहा जाता है। बात समझ आया सभी को? ठीक है, बात समझ आ रहा है सभी को? ठीक है, यस और नो करते रहना, ठीक है, जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो यस और नो करते रहना, ठीक है, ओके। तो मेंडरिंग समझ आया अगर तो बात समझाओ मुझे कि ये जो मेंडरिंग है ये बेसिकली है क्या। ये मेंडरिंग बच्चों दो रिवर्स ऑर्डर के कर्व, ये वाला कर्व और ये वाला कर्व, जब दो ये रिवर्स ऑर्डर के कर्व मिलते हैं तो मेंडरिंग फॉर्म होती है। मेंडरिंग की लंबाई ये है, मेंडरिंग की चौड़ाई ये है, और मेंडरिंग के अंदर जो टॉर्टोसिटी है वो क्या है हमारा, इस तरह से। ये आर्क लेंथ हो गई और ये एक्सियल लेंथ हो गई, तो आर्क लेंथ और एक्सियल लेंथ का रेशियो। अगला पॉइंट चलते हैं बच्चों, अगला पॉइंट है meandering ratio. The next point of discussion is meandering ratio. अब सवाल ये आता है मेंडरिंग रेशियो क्या होता है बच्चों। सवाल ये उठता है व्हाट इज मेंडरिंग रेशियो। ठीक है, बिल्कुल समझ आ गया है। मेंडरिंग रेशियो बच्चों बड़ा सिंपल सा है, मेंडरिंग बेल्ट और मेंडरिंग लेंथ, इन दोनों का रेशियो है। मतलब this is your MB, this is your MB and this is your ML. तो जब तुमसे पूछे मेंडरिंग रेशियो क्या है, you have to say MB upon ML. The ratio of these two is called meandering ratio. इन दोनों का अनुपात क्या कहलाता है, meandering ratio. Generally meandering ratio एक से ज्यादा होता है, क्योंकि मेंडरिंग की जो बेल्ट है वो मेंडरिंग की लेंथ की तुलना में बड़ी हो जाती है समय के साथ साथ। क्लियर है पॉइंट ये सभी को? ठीक है, यस सर, बात समझ आया सभी को ये? ओके ठीक है, बात समझ आई इतनी। अब आगे मूव ऑन करते हैं, अगले पॉइंट पर मूव ऑन करते हैं। अगली चीज होती है बच्चों हमारी कट ऑफ। अब कई बच्चे ये सोचेंगे what is this cut off, या कट ऑफ किसे हम बोलेंगे। बच्चों ध्यान रखना, कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, कट ऑफ का मतलब क्या है। जब हम कभी मेंडरिंग को देखते हैं, कभी कभी मेंडरिंग इतनी स्टीप हो जाएगी, मेरी बात सुनना फिर से ध्यान से, कभी कभी मेंडरिंग इतनी स्टीप हो जाएगी, ठीक है, तो यहां पर ये वाली लेंथ और ये वाली लेंथ बहुत ज्यादा दूर नहीं बचेंगी, ठीक है, और ड्यू टू एक्सेसिव वाटर ये वाला एंड कटते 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 जाकर इस वाले एंड को टच करेगा और एक शॉर्ट चैनल बन जाएगा, एक शॉर्ट चैनल बन जाएगा जो कि इस तरह से पानी को लेकर जाएगा। तो इसे ही हम बोलते हैं कट ऑफ। क्या बोलते हैं? Cut off. क्योंकि एक्चुअल रिवर तो हमारी ये है, इस पाथ में जानी चाहिए, लेकिन कभी-कभी हैवी स्कोरिंग के कारण इस एंड पर आपका रिवर के अंदर जो ये सेक्शन है ये कटता कटता दूसरे साइड से मिल जाता है और एक शॉर्ट चैनल का निर्माण होता है। उस शॉर्ट चैनल को हम क्या बोलते हैं बच्चों? उस शॉर्ट चैनल का नाम होता है हमारा मेंडरिंग, ओ सॉरी कट ऑफ। उस शॉर्ट चैनल का नाम हमारा होता है कट ऑफ। क्लियर है पॉइंट? और कट ऑफ का रेशो क्या होता है बच्चों? फिर कट ऑफ का रेशो कैसे बोलते हैं? जो लेंथ है चैनल के अलोंग, अगर मान लिया हमारे पास ये, अगर हम ध्यान से देखें, अगर हमारा ये इस तरह से, इस तरह से चैनल के अलोंग लेंथ है और इस तरह से हमारी कट ऑफ की लेंथ है, तो अगर हम लेंथ देखें चैनल के अलोंग और divide by length of cut off देखें, इन दोनों के अनुपात को हम कट ऑफ रेशो कहते हैं। क्या बोलते हैं इन्हें? Cut off ratio. बात समझ आया यहां तक? एक्सियल मतलब सीधी, बिल्कुल सही बात है मुकेश राणा, एक्सियल लेंथ मतलब सीधी लंबाई, बिल्कुल। सचिन सिंगल समझ आया ये बात? सचिन सिंगल अगर बात समझ आया तो बताना, ठीक है, तो ये बात बताना। आगे मूव ऑन करें, <coughs> आगे मूव ऑन करें, चलो ठीक है। तो बच्चों अगले पॉइंट पर चलते हैं। जो कट ऑफ रेशो होता है उसकी वैल्यू जनरली 1.7 से 3.0 के बीच होती है। तो बड़े ध्यान से हम लोग चल रहे हैं। हमने क्या देखा, मेंडरिंग के कुछ पैरामीटर थे, मेंडर लेंथ हो जाती थी, मेंडर विथ हो जाती थी, टॉर्टोसिटी हो जाती थी, मेंडर रेशो हो जाती थी। हालांकि कट ऑफ रेशो एक डिफरेंट चीज है जो मेंडरिंग से थोड़ा सा अलग है, लेकिन फिर भी मैंने इसे यहां पर लिखा है। तो यहां पर कट ऑफ रेशो का क्या मतलब होता है बच्चों? कट ऑफ रेशो का मतलब होता है कभी-कभी एक शॉर्ट चैनल क्रिएट हो जाता है जिसकी वजह से वाटर इधर की जा, ज, इधर से जाने के बजाय वो सीधा चला जाता है, वो ऐसे चला जाता है बिल्कुल सीधा एक्सियल लेंथ के अलोंग, ठीक है। जो बच्चा पूछ रहा था एक्सिस का क्या मतलब है, ये डायग्राम आप देख सकते हो, सॉरी ये डायग्राम, इसमें यहां पर ये एक्सिस लिखी हुई है, एक्सिस, एक्सिस ये है मेंडरिंग की, मेंडरिंग की एक्सिस की दिशा में जब फ्लो होता है तो उसे एक्सियल फ्लो बोलते हैं। तो कट ऑफ के अंदर मेंडरिंग के एक्सियल फ्लो, मेंडरिंग के एक्सियल दिशा में फ्लो हो जाता है। यहां तक की बातें क्लियर हैं। मेंडरिंग की विथ क्या है, मेंडरिंग की लेंथ क्या है, टॉर्टोसिटी किसे बोलते हैं, मेंडरिंग रेशो किसे बोलते हैं, कट ऑफ किसे बोलते हैं, कट ऑफ रेशो किसे बोलते हैं। इन पॉइंट्स को अपने मन में दोबारा रिवाइज करें कि क्या-क्या ये पॉइंट्स हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। यस, ठीक है, आगे बढ़ते हैं फिर। और याद रखना बच्चों, UKPSC-JE के अंदर RIVER ENGINEERING काफी इंपॉर्टेंट है और आपके अदर जितने भी जेई के एग्जाम है, चाहे हरियाणा का हो चाहे जो, एक क्वेश्चन तो इससे पूछ लिया जाएगा, बड़े आराम से पूछता है। ठीक है, तो ध्यान से पढ़ेंगे। अब याद रखना बच्चों, मैंडरिंग बनती क्यों है, मैंडरिंग बनती क्यों है, सवाल ये उठता है। What is the reason behind meandering, meandering बनने के पीछे का कारण क्या है, ये सवाल हमसे पूछा जाता है। बच्चों, मैंडरिंग के बनने के पीछे का कारण है, मैंने आपको थोड़े दिन पहले भी बताया था कि मैंडरिंग के अंदर जब फ्लड वेव्स आती है तो उसके अंदर बहुत ज्यादा टर्बुलेंस क्रिएट होता है, वो एक प्राइम कारण होता है मैंडरिंग फॉर्मेशन का, और रिवर का नेचर एग्रेडिंग टाइप हो जाता है। खैर, मैं उस बात में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन यहां पर एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, मैंडरिंग कराने के लिए, मैंडरिंग कराने के लिए जो डिस्चार्ज, जो डिस्चार्ज हम कंसीडर करते हैं कि इस डिस्चार्ज पर मैंडरिंग होने की पॉसिबिलिटी बहुत हाई है, या उसे हम डोमिनेंट डिस्चार्ज बोलते हैं। बेसिकली डोमिनेंट डिस्चार्ज वह डिस्चार्ज होता है जो मैंडरिंग लेंथ या मैंडरिंग बेल्ट को डिटरमाइन भी करेगा। अगर हमें मैंडरिंग की लेंथ और मैंडरिंग बेल्ट डिटरमाइन करनी है तो उसमें कैलकुलेशन में हमारी हेल्प करेगा डोमिनेंट डिस्चार्ज। ठीक है, वैसे तो मैक्सिमम डिस्चार्ज बहुत हैवी फ्लड के कारण, बहुत हैवी फ्लड के कारण जब मैक्सिमम डिस्चार्ज आता है रिवर में टर्बुलेंस क्रिएट हो जाती है, वो टर्बुलेंस बच्चों बहुत ज्यादा मैंडरिंग को, मैंडरिंग का कारण बनता है। लेकिन जब हम मैंडरिंग की लेंथ और मैंडरिंग की बेल्ट कैलकुलेट करते हैं तो उसमें हम एक टर्म डिफाइन करते हैं मैंडरिंग के अंदर डोमिनेंट डिस्चार्ज। मैं क्या बोल रहा हूं, डोमिनेंट डिस्चार्ज। और डोमिनेंट डिस्चार्ज अधिकतम डिस्चार्ज नहीं होता। डोमिनेंट डिस्चार्ज मैंडरिंग की बेल्ट, मैंडरिंग की लेंथ असेस करने में हेल्प करेगा, लेकिन डोमिनेंट डिस्चार्ज मैक्सिमम डिस्चार्ज नहीं है। मेरी बात ध्यान रखना, ठीक है, बिल्कुल समझ आया मेरा बात, मेरी बात समझ आ रही है सभी को? अरे सभी बच्चे बड़े ध्यान से बैठना। मैंडरिंग के कारक जो है, मैंडरिंग का जो कारण है बच्चों, वो मैंडरिंग का कारण कौन है? मैंडरिंग का कारण है एक डिस्चार्ज, एक्सेसिव टर्बुलेंस, ठीक है। लेकिन मैंडरिंग की जो बेल्ट है और मैंडरिंग की जो लेंथ है उसके कैलकुलेशन के लिए हम एक डिस्चार्ज डिफाइन कर रहे हैं जिसका नाम है डोमिनेंट डिस्चार्ज। और डोमिनेंट डिस्चार्ज पर बच्चों जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो ये कि डोमिनेंट डिस्चार्ज कितना लिया जा सकता है, सॉरी डोमिनेंट डिस्चार्ज कितना लिया जाता है। बच्चों याद रखना, डोमिनेंट डिस्चार्ज का जो वैल्यू है एक बटा दो से दो बटा तीन मैक्सिमम डिस्चार्ज के वेरी करता है। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो डोमिनेंट डिस्चार्ज होता है वो एक बटा दो से एक बट दो बटा तीन, ठीक है, एक बटा दो से दो बटा तीन हो सकता है आपका मैक्सिमम डिस्चार्ज का।
मतलब याद रखना जो फ्लड है, जो आपकी फ्लड है, अगर उसके अंदर मैक्सिमम डिस्चार्ज जो आ रहा है वह क्यू मैक्स है, सपोज करो वह क्या है, क्यू मैक्स, तो आपका जो मैक्सिमम डिस्चार्ज आ सकता है वो कितना हो सकता है, एक बटा दो, मतलब जो डोमिनेंट डिस्चार्ज है वो कितना हो सकता है, एक बटा दो से दो बटा तीन, एक बटा दो से दो बटा तीन के बीच में हो सकता है। ये बात बच्चों सभी लोग ध्यान रखेंगे, किसी का कोई डाउट होगा तो वो डाउट कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी लिखता रहेगा, ठीक है, और मैं आपको वो चीजें क्लियर करके दूंगा, ठीक है, ध्यान रखना ये बात। तो ये बात बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना सभी लोग, ठीक है ना, ठीक है। <coughs> चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगर आपसे एक बटा दो भी ना दे, दो बटा तीन भी ना दे, तो डोमिनेंट डिस्चार्ज की अगर एक सिंगल वैल्यू हमें टेक लेनी हो तो वो हम ले सकते हैं नौ बटे सोलह क्यू मैक्स। अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कोई एक वैल्यू आ जाए तो हम क्या ले सकते हैं, वो नाइन बाई सिक्सटीन, ठीक है, नाइन बाई सिक्सटीन हम उसे एज्यूम कर सकते हैं। क्लियर है पॉइंट? अगर वो एक बटा दो, दो बटा तीन ना दे तो nine by sixteen we can take. नमस्ते रविकांत यादव, ठीक है, ये कह रहे हैं आया था सर इस बार। अजय कुमार गौतम कहां पे आया था ये भी बता दो, ये कहां पर आया था, क्या चीज आई थी ये भी बता दो बच्चों को, ताकि पता चले हम जो पढ़ रहे हैं वो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, मुझे याद है अच्छे से, लेकिन ये भी बता दो कौन, मतलब UKPSC AE या UKPSC-JE किस में आया था और आ, क्या चीज पूछी गई थी। ये डोमिनेंट डिस्चार्ज का वैल्यू पूछा गया था क्या? डोमिनेंट डिस्चार्ज कितना होता है, वन बाई टू से वन टू बाई थ्री होता है, ठीक है, मुझे भी याद है क्योंकि मैंने सॉल्यूशन में कराया भी था जहां तक है। अच्छा, अब तुमने कहा सर जो ये डोमिनेंट डिस्चार्ज है ये कैलकुलेट करने के काम में आता है, किसे कैलकुलेट करने के काम में आता है? ये कैलकुलेट करने के काम में आता है मेंडरिंग बेल्ट और मेंडरिंग लेंथ को। अब मेंडरिंग बेल्ट और मेंडरिंग लेंथ कैसे कैलकुलेट करता है ये याद रखना, जो मेंडरिंग बेल्ट होती है और मेंडरिंग लेंथ होती है उसमें एक रिलेशन होता है। मेंडरिंग बेल्ट जो होती है लगभग दो दशमलव आठ छह गुना होती है मेंडरिंग लेंथ के। मतलब ये अगर मेंडरिंग बेल्ट की मैं बात करूं और वह लगभग लगभग दो पॉइंट आठ छह गुना होती है मेंडरिंग लेंथ के। और जो मेंडरिंग बेल्ट ये मैंने फॉर्मूला लिखा है ये बच्चों प्लेन क्षेत्रों के लिए होता है, पहाड़ी क्षेत्रों के लिए नहीं लगता, जबकि पहाड़ी क्षेत्रों में इसका थोड़ा सा विपरीत होता है। मेंडरिंग बेल्ट जो होती है वो दो दशमलव मेंडरिंग लेंथ होती है, वह दो दशमलव गुना होती है मेंडरिंग लेंथ के। तो इसका मतलब यह है अगर मुझे मेंडरिंग लेंथ पता चल गई तो मैं मेंडरिंग बेल्ट निकाल सकता हूं, अगर मुझे मेंडरिंग लेंथ पता चल गई तो मैं मेंडरिंग बेल्ट निकाल सकता हूं। तो मेंडरिंग बेल्ट 2.86 ml होता है और मेंडरिंग बेल्ट 2.2 ml होता है हिली एरिया के लिए। This is for hilly area.
बात समझ आया सभी को? हिली एरिया के लिए कितना है और प्लेन एरिया के लिए कितना है? सब लोगों को बात समझ आया? डोमिनेंट डिस्चार्ज बच्चों, डोमिनेंट डिस्चार्ज मैक्सिमम डिस्चार्ज नहीं होता, कभी एग्जाम में ये लगा दो। डोमिनेंट डिस्चार्ज मैक्सिमम डिस्चार्ज नहीं होता, कभी एग्जाम में मैक्सिमम लगा दो। डोमिनेंट डिस्चार्ज क्या होता है? डोमिनेंट डिस्चार्ज वह डिस्चार्ज है जिसके सहायता से हम लोग अपनी मैंडरिंग बेल्ट, मैंडरिंग लेंथ को एसेस कर सकते हैं, कैलकुलेशन बना सकते हैं, ठीक है। और मैंडरिंग जो लेंथ है उसका फॉर्मूला क्या दिया गया है? 65.8 क्यू डोमिनेंट। ये 65.8 गुना होता है क्यू डोमिनेंट के, 65.8 गुना होता है बच्चों क्यू डोमिनेंट के, ये बात ध्यान रखना, ये 65.8 गुना होता है क्यू डोमिनेंट के, ध्यान रहेगी सभी को ये बात? क्यों बच्चों, अगर सब लोग ये बात समझ गए तो मुझे बता दो सर समझ आ गई, जल्दी से बता दो समझ आ गया तो, ठीक है, जल्दी से बता दो अगर समझ आ गया तो आगे बढ़ते हैं फिर। ठीक है, सभी बच्चे कह रहे हैं यस सर, ओके। चलो कहानी थोड़ी सी आगे बढ़ाते हैं। जो आपके पास मैंडरिंग बेल्ट और मैंडरिंग लेंथ है वो इसका मतलब किसके प्रोपोर्शनल होती है? आप देखो मैंडरिंग लेंथ क्या है? Under root of Q dominant. अगर ये under root of Q dominant है, इसका मतलब मैंडरिंग लेंथ और मैंडरिंग बेल्ट दोनों डिस्चार्ज के स्क्वायर रूट के प्रोपोर्शनल है, दोनों के दोनों डिस्चार्ज के स्क्वायर रूट के प्रोपोर्शनल है। बात समझ आया सभी को? ये बात आपको दिमाग में गया अच्छे से? ठीक है, अगर ये बात समझ आया तो प्रियंका यस सर आ गया समझ। चलो तो इसका मतलब यहां से हमने दो तीन चीजें जानी कि जो डोमिनेंट डिस्चार्ज होता है वो एक बटा दो से दो बटा तीन होता है मैक्सिमम डिस्चार्ज के, फर्स्ट थिंग। सेकंड चीज जो हमने जानी कि जो ये मैंडरिंग मैंडरिंग लेंथ है और मैंडरिंग बेल्ट है, इनके बीच एक रिलेशन है। अगर मैं तुमसे कहूं मैंडरिंग बेल्ट जो होती है वो दो दशमलव आठ छह गुना होती है मैंडरिंग लेंथ के प्लेन एरियाज में, तो आपने कहा ठीक है सर बात समझ आ गई। और अगर मैंने ये कहा तुमसे कि जो मैंडरिंग बेल्ट होती है वो दो, दो दशमलव दो गुना होती है मैंडरिंग लेंथ के हिली एरिया में, आपने कहा चलो ये बात समझ आई। लेकिन जो मैंडरिंग लेंथ है अगर उसे निकालना है पैंसठ पॉइंट आठ अंडर रूट ऑफ पैंसठ पॉइंट आठ अंडर रूट ऑफ डिस्चार्ज, तो इसका मतलब डिस्चार्ज अगर हमें पता है तो हम मैंडरिंग लेंथ निकाल सकते हैं और मैंडरिंग लेंथ से मैंडरिंग बेल्ट आ सकती है। हालांकि इसकी एक बड़ी टेबल है, अलग अलग जगह के लिए अलग अलग तरीके से डिफाइन किए गए हैं ये पैरामीटर्स, लेकिन अभी फिलहाल मैं ऑन एन एवरेज बता रहा हूं मैंडरिंग लेंथ को डिस्चार्ज की टर्म्स में कैसे लिखा जा सकता है। This is the average condition. अब यहां पर एक बात और बच्चों समझने वाली है कि हमारे पास अगर एमबी और एमएल है, अगर हमसे ये फॉर्मूले भी ना पूछे तो हमसे ये पूछा जा सकता है कि जो मैंडरिंग बेल्ट है या मैंडरिंग लेंथ है वो किस पर निर्भर करते हैं, वो आप बताएंगे डिस्चार्ज के स्क्वायर रूट पर डिपेंड करते हैं या डिस्चार्ज के स्क्वायर रूट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। बात समझ आया सभी को?
सर गुप्ता एंड गुप्ता और यूथ पब्लिकेशन का वॉल्यूम फाइव हो जाएगी इरिगेशन के लिए। हाँ कर लो, बढ़िया है बच्चों। देखो एक बात समझो, मेरी एक बात ध्यान से सुनना, अगर आपको कभी इस तरह से चाहिए ना कि सर कौन सी बुक पढ़े कौन सी ना पढ़े, मेरी बात ध्यान से सुनना। आपको अगर बुक पढ़नी है, बात ध्यान से सुनना, बच्चे जो 99.99% बच्चे कभी-कभी गलती कर देते हैं अपनी प्रिपरेशन के शुरुआत में, वो सबसे बड़ी गलती बताऊं क्या है? वो ये है, वो कॉन्सेप्चुअली अभी स्ट्रांग नहीं है, उनके कॉन्सेप्ट अच्छे नहीं है, लेकिन फिर भी वो ऑब्जेक्टिव के पीछे भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं। बच्चों नहीं हो पाएगा इस तरह से। कॉन्सेप्ट पहले मजबूत करो। जब आपको अपने कॉन्सेप्ट लेवल पर कॉन्फिडेंस आ जाए, कॉन्सेप्ट आपके लगने लगे कि हाँ कॉन्सेप्ट कैसे पता चलेगा मुझे आता है, किसी चीज का कॉन्सेप्ट मुझे आता है, ये मुझे कैसे पता चलेगा, वो इस तरह से पता चलेगा। सपोज करो कोई व्यक्ति एक्स वाई जेड मेरे से आके पूछने लगा कि बताओ ये मेंडरिंग क्या होती है, और आप उसे साधारण से शब्दों में एक्सप्लेन करना शुरू करो कि जब मेंडरिंग, जब प्लेन एरियाज में रिवर एंटर करती है, चूंकि बाउंड्रीज बड़ी इरोडेबल होती हैं, तो हैवी डिस्चार्ज या हैवी टर्बुलेंस के कारण एग्रेडिंग नेचर आ जाता है रिवर में, और उसके अंदर टर्बुलेंस के कारण रिवर मेंडर करना शुरू कर देती है। अगर आप ऐसे बताएं, ठीक है, फिर उससे कहो कि मेंडरिंग को मेजर करने के लिए कुछ पैरामीटर डिफाइन किए गए हैं, जैसे मेंडरिंग की लेंथ होती है, मेंडरिंग की बेल्ट होती है। अगर आप सहजता से बातें बता दे रहे हो किसी को बड़े आराम से, तो इसका मतलब कॉन्सेप्ट तो सही है, ठीक है। उसके बाद पैरामीटर्स भी हमें पता है, हो सकता है हमें रटा रटाया थोड़ा कम पता हो, लेकिन पैरामीटर्स तो हमें पता है ना, और बेसिक कॉन्सेप्ट भी हमें पता है कि मेंडरिंग क्या होती है, उसका कारण क्या है, उसके पीछे रीजन क्या है, ठीक है। कॉन्केव कॉन्वेक्स बैंक वाली कहानी भी हमें क्लियर है, और इसके साथ साथ हमें ये चीजें भी पता है कि भाई ये ये क्या है। उसके बाद ऑब्जेक्टिव अगर हम कोई भी बुक लगाएंगे तो वो हमें बेनिफिशियल रहेगी, ठीक है। इसके लिए मैं आपको फिर से सजेस्ट करता हूं, कॉन्सेप्ट वीक हुए बिना अगर कोई बच्चा सिर्फ ऑब्जेक्टिव के पीछे भाग रहा है तो वो सबसे बड़ी गलती कर रहा है, उसकी सबसे बड़ी मिस्टेक है। जो आपका पेपर है ना बच्चों, मैं आपको एक बात बताता हूं, जब आपका यूके ट्रिपल एस सी का पैटर्न था ना, हंड्रेड मार्क्स का पैटर्न था, हंड्रेड क्वेश्चंस का पैटर्न था, उसमें एक बार को मैं कह दूं कि चलो तुक्का भी लग सकता था किसी का, किसी का तुक्का भी लग जाएगा कि सौ में से थोड़े कम ज्यादा मेहनत थी, थोड़ा ऊपर नीचे हो गया। यहां पर अलग अलग लेवल पर एग्जाम्स हैं, तो तुक्का लगने की संभावनाएं तो बिल्कुल भी नहीं है, तो तुक्का तो नहीं लगेगा यहाँ पे, ये तो बात तय है। यहां पर वही बच्चा क्वालिफाई करेगा जिसके कॉन्सेप्ट अच्छे हैं, और बहुत सारे क्वेश्चन रटे रटाए नहीं बना सकता कोई डाटा या फैक्चुअल बेस्ड, अधिकतर क्वेश्चन कॉन्सेप्ट की डिमांड करते हैं। तो वो कॉन्सेप्ट अगर हमें पता है तो बच्चों हमारे लिए ये आसान हो जाता है किसी भी एग्जाम को क्रैक करना, ठीक है।
पेपर सेकंड में 140, 140 से क्या मतलब लगाऊं, 140 नंबर थे कि 140 क्वेश्चन करे थे, 140 क्वेश्चन अटेम्प्ट करे थे या 140 सही थे या 140 ही मार्क्स बने थे? तो अगर 140 ही मार्क्स बने थे तो बहुत ही सीरियस कंडीशन है, आपको कंसेप्ट अच्छे करने चाहिए, पहले आपको कंसेप्ट अच्छे करने चाहिए। और अगर बच्चों ऐसा है कि आपके कॉन्सेप्ट तो ठीक है, आपको लग रहा है कि कॉन्सेप्ट है, फिर ऑब्जेक्टिव्स अच्छे वाले करो। बार बार आसान आसान ऑब्जेक्टिव को देख के भी आपकी प्रिपरेशन कोई नेक्स्ट लेवल पे नहीं जाने वाली, आपको टफ कंडीशंस में एंटर करना पड़ेगा और जब आप टफ कंडीशंस में एंटर करेंगे तो आपके ऑब्जेक्टिव खुद ही अच्छे हो जाएंगे। ठीक है, तो यहां पर यस सर, कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है, तभी क्वेश्चन बनेंगे। बिल्कुल यही यही मैं बच्चों को समझाने की कोशिश करता हूं। आप अटकते रहोगे, आप गुप्ता एंड गुप्ता उठा लिए, बड़ा मन था कि किसी दिन गुप्ता एंड गुप्ता लगाऊंगा, आज गुप्ता एंड गुप्ता खरीद भी लाया मैं, और मेरे पास साढ़े तीन सौ चार सौ रुपए में गुप्ता एंड गुप्ता की एक अच्छी सी किताब आई, उसे देख के मेरा बड़ा दिल खुश हुआ कि अरे आज तो इसे लगा ही दूंगा। मैंने जब उसके क्वेश्चन खोले शुरुआत के, बड़े मजेदार, अरे सर ने जो जो पढ़ाया वो वो आ रहा है, बिल्कुल बढ़िया से लग रहे हैं। जहां मैं थोड़ा आगे निकला, कोई क्वेश्चन अटकना शुरू हो गया, फिर अगला भी अटक रहा है, फिर उससे दो चार छोड़ के फिर अटक रहे हैं, फिर अटक रहे हैं, फिर अटक रहे हैं। फिर मैं क्या कर रहा हूं, फिर मैं पीछे देख रहा हूं, आंसर देख रहा हूं, आहा ये आंसर है, फिर मैं उसका आंसर लगा रहा हूं। अब फिर मुझे सुकून मिल रहा है, मैंने गुप्ता एंड गुप्ता कर ली। बच्चों ये गुप्ता एंड गुप्ता नहीं करी आपने, ये आपने खुद को एक समझा दिया कि तुम्हें आता है, हालांकि तुम्हें नहीं आ रहा है। जब तक तुम्हें किसी क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं है, मैं गारंटी लेता हूं, अगर तुमने गुप्ता एंड गुप्ता की जो बुक है अपने से खुद से, strength of material, fluid mechanics, ठीक है, आपने इरिगेशन इंजीनियरिंग अगर खुद से लगा ली है ना, बिल्कुल बिना किसी आंसर के सपोर्ट लिए, ठीक है, मैक्सिमम क्वेश्चन अगर आपने खुद से कर लिया, मैं मैक्सिमम भी मैं भी आपको कहूं सत्तर से अस्सी परसेंट, तो बहुत अच्छी किताब है वो, उसमें आपका हो जाएगा। जेई लेवल के लिए अच्छी है, ऊपर के लेवल के लिए कितनी अच्छी है कितनी नहीं वो नहीं मैं कह रहा हूँ, जेई लेवल के लिए बता रहा हूँ। उसकी उससे उससे क्वेश्चन आएगा ये नहीं आएगा ये नहीं मुझे पता, लेकिन उससे ये पता चल जाता है ये बच्चे का कॉन्सेप्ट क्या है। उसके बाद मार्केट में और अच्छी अच्छी किताबें आई हुई हैं, उनसे पढ़ो, ठीक है, प्रीवियस ईयर आए हुए हैं उनसे पढ़ो। बात समझ आया मेरा सभी को? तो बच्चों कॉन्सेप्ट डेवलप करो, कॉन्सेप्ट बिल्ड करो, टाइम है अभी। मैं हमेशा अपने बच्चों को दो बातें बताता हूं। पहली चीज देखो, एग्जाम की तैयारी में दो फेज होते हैं, एक फेज होता है लर्निंग और एक फेज होता है प्रैक्टिस। लर्निंग और प्रैक्टिस, ये दो फेज एग्जाम के अंदर होते हैं। लर्निंग फेज को मैं कैसे डिफाइन करता हूं? लर्निंग फेज को मैं ऐसे डिफाइन करता हूं कि जब बच्चा नई नई चीजें सीख रहा है, वो अपने कॉन्सेप्ट बना रहा है, वो मतलब कॉन्सेप्ट के अंदर जो समझने वाली चीजें हैं ना, उन्हें वो ग्रैब कर रहा है। उस वक्त वो ज्यादा रट नहीं रहा है, लेकिन वो चीजों को समझ रहा है। That is called learning phase. उसके बाद आता है प्रैक्टिस फेज। प्रैक्टिस फेज में क्या होता है, जितना बच्चे ने कॉन्सेप्ट सीखा है वो बहुत सारा याद नहीं रह पाता, अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग कॉन्सेप्ट होते हैं, तो जब वो अलग अलग कॉन्सेप्ट वो याद नहीं रख पाता तो लास्ट में वो प्रैक्टिस फेज में एंटर करता है। प्रैक्टिस फेज में नई चीजें सीखने से बचें।
अगर वो बहुत जरूरी है तो सीख लें। तो प्रैक्टिस फेज में नई चीजें सीखने से बचें। उस वक्त आपको क्या करना है, बहुत सारी चीजें अपने शॉर्ट नोट्स या पैटर्न नोट्स में जो आपने लिखी हैं उन्हें आपको तेजी से रिवाइज करना है। रिवाइज आपको बार बार करना है जिससे कोई चीजें आपकी मेमोरी के नीचे ना दबे। तो जब वो आप करोगे, जब आपने अपने शॉर्ट नोट्स या पैटर्न नोट्स से रिवीजन अच्छा कर लिया और लर्निंग आपकी अच्छी थी शुरुआत में, तो आपका सिलेक्शन बच्चों बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है हो जाएगा। लेकिन इसी इनिशियली कई बच्चे प्रैक्टिस फेज में एंटर कर जाते हैं, तो बहुत सारा रटना पॉसिबल नहीं है बिना समझे। तो अभी लर्निंग फेज पे बने रहो, ठीक है, अभी लर्निंग फेज पे बने रहो। एग्जाम के दो महीने डेढ़ महीने पहले प्रैक्टिस फेज में चले जाना, ठीक है, एक डेढ़ दो महीने पहले, एक डेढ़ महीने पहले जाना, एक डेढ़ महीने पहले प्रैक्टिस फेज में चले जाना। उस वक्त बहुत ज्यादा नई चीजें सीखने से बचना, उस वक्त जितना पढ़ा है उसे अच्छे से रिवाइज करना ताकि कोई भी चीज हमारे दिमाग से स्लिप ना हो। समझ रहे हो? कई बार ऐसा होता है कॉन्सेप्ट समझ आने से बात नहीं बनती है, कॉन्सेप्ट समय के साथ हम भूल भी सकते हैं, तो उसे रिवीजन की रिक्वायरमेंट पड़ती है। तो वो रिवीजन हम लोग वैसे तो बाद में, मैं अभी ये भी नहीं कह रहा हूं कि अभी रिवीजन नहीं करना है, अभी तो रिवीजन करना है, अभी अपने शॉर्ट नोट्स बनाते चलने हैं, वो शॉर्ट नोट्स आपको बाद में हेल्प करेंगे। खैर इसके लिए हम सेशन बाद में रखते हैं। सर यूथ कैसी रहेगी? यूथ अच्छी किताब है, टेंशन मत लो, यूथ अब के टाइम में काफी ठीक बुक है, लेकिन अभी अपने कॉन्सेप्ट डेवलप करो, प्रैक्टिस फेज लास्ट मोमेंट है। कॉन्सेप्ट डेवलप करने का यह मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि ऑब्जेक्टिव ना बनाए, कॉन्सेप्ट डेवलप करने का यह मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि ऑब्जेक्टिव ना बनाए। अभी ये देखने का समय है कि कैसे कैसे ऑब्जेक्टिव हमारे रुक जाएंगे या थ्योरी पढ़ने के बाद भी नहीं बन पा रहे, उन्हें छांटने का वक्त है। बाकी मैं चीजें अपने क्लासरूम और ऑफलाइन सेशंस में और अपने ऑनलाइन सेशन में आपके साथ डिस्कस करूंगा ही। क्लियर? तो आगे बढ़ते हैं बच्चों अगली कहानी पर। तो ये पैरामीटर्स जब हमने याद किए, इससे आगे चलते हैं। यहां पर सबसे पहले बच्चों आज का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसपे मुझे सबसे ज्यादा लगता है कि आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसका नाम है रिवर ट्रेनिंग। अब रिवर में मेंडरिंग भी बन जाती है, रिवर में तरह तरह की घटनाएं होती हैं बच्चों। अब उसे हमें कैसे उससे बचना है और क्या हम उसके उपाय कर सकते हैं, तो उसमें हमारा उत्तर आता है रिवर ट्रेनिंग। ट्रेनिंग का अर्थ है रिवर के वाटर को एक निश्चित दिशा में, एक निश्चित दिशा में एक कांस्टेंट सेक्शन में चलाना, एक डेफिनाइट डायरेक्शन और एक कांस्टेंट शेप में या कांस्टेंट सेक्शन के अंदर या कांस्टेंट लिमिट्स के अंदर चलाना, तो दैट इज कॉल्ड ट्रेनिंग। तो जब हम रिवर की ट्रेनिंग करते हैं बच्चों, ध्यान से सुनना, सेकंड पेपर में दो सौ उनचास नंबर थे, दो सौ उनचास नंबर थे तो ठीक नंबर थे, कोई बुरे नंबर नहीं कहूंगा मैं, क्योंकि आप उसके हिसाब से साढ़े छह सौ के आसपास अपना स्कोर कर सकते हैं। अगर Paper 1 में भी आपके लगभग लगभग सिमिलर सा स्कोर रहा और हिंदी इंग्लिश आपकी ठीक हो तो ठीक है, 600 से ऊपर। लेकिन इस बार बच्चों मैं आपको दो चीजें बताता हूं, कंपटीशन इस बार टफ जाने वाला है, तो तैयारी भी अपनी अच्छी करो, क्योंकि सब बच्चे आपके जैसे ही थे पहले, सब पढ़े हुए थे, सब पढ़ाई छोड़े थे, उसके बाद दोबारा पढ़ रहे हैं, तो दोबारा पढ़ रहे हैं, सबके कुछ ना कुछ नंबर तो बढ़ेंगे अगर ढंग से पढ़ेंगे तो, ठीक है। तो अगर पेपर सेम लेवल पे भी एज्यूम करें तो सेम लेवल पे बच्चों के नंबर बढ़ सकते हैं, तो अपनी तैयारी अच्छी रखना।
आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले ये कहता है रिवर ट्रेनिंग क्या होता है, मैंने बताया आपको, निश्चित दिशा में, मतलब डेफिनाइट डायरेक्शन, ठीक है, एंड एक फाइन सेक्शन, मतलब एक निश्चित सेक्शन के अंदर रिवर को चलाना है। रिवर क्या होती है बच्चों, एक बात अपने दिमाग में दोबारा से डालो, कैनाल और रिवर अलग अलग चीजें हैं। कैनाल एक मैनमेड स्ट्रक्चर है जो इरिगेशन के लिए बनाया गया है, और रिवर एक नेचुरल, रिवर एक नेचुरल चैनल है जिसके अंदर रिवर का जो क्रॉस सेक्शन है, जी रिवर के जो बाउंड्रीज हैं वो नेचर ने सेट किए हैं। तो चूँकि रिवर के जो बाउंड्रीज हैं, रिवर का जो क्रॉस सेक्शन है वो नेचर ने सेट किया है, तो उसमें क्या प्रॉब्लम आ सकती है, चूँकि रिवर के जो एंड्स हैं वो नेचुरल हैं, नेचुरल सॉइल से बने हैं, तो वो इरोड भी हो सकते हैं, विशेष रूप से प्लेन एरियाज में ही मैं बात कर रहा हूं, तो वो इरोजन भी आ सकता है, तो उन्हें हमें बचाना चाहिए, नहीं तो रिवर अपनी फैल सकती है, रिवर बैंक के ऊपर से पार कर सकती है, समझ रहे हो मेरी बात। तो रिवर अपनी जो खादिर, खादिर मतलब वो जो एक्सट्रीम लिमिट है जहां पर बाढ़ के समय रिवर पहुँची थी, दोबारा पहुँच सकती है वहाँ, दोबारा वहाँ तक पहुँच सकती है। तो हमें रिवर को क्या करना है, एक ट्रेनिंग करनी है रिवर की। रिवर की ट्रेनिंग बच्चों जनरली तीन प्रकार के लिए कर, तीन कामों के लिए करते हैं जो मुख्यतः हैं। पहली चीज होती है रिवर की ट्रेनिंग करने का जो हमारा पहला उद्देश्य है कि जो फ्लड वाटर है, जो फ्लड का वाटर है उसे आसानी से, उसे सेफली हम पास, एक पास करा दें रिवर के अंदर से। जब रिवर के अंदर फ्लड आएगी तो रिवर के अंदर फ्लड ऐसा ना हो आसपास के क्षेत्र को डुबा दे, तो वो आसपास के क्षेत्र को डुबाए इससे पहले हमें रिवर की ट्रेनिंग कर देनी चाहिए। क्लियर है पॉइंट। इसके अलावा नेविगेशन के लिए कई बार ऐसा होता है ड्राई सीजन्स में बच्चों, कई बार ऐसा होता है ड्राई सीजन क्या होता है, जब सूखा बहुत होता है, तो ड्राई सीजन के अंदर बच्चों रिवर की जो डेप्थ है, फ्लो जो डेप्थ है वो बहुत ही गिर जाती है। जब रिवर की डेप्थ गिर जाती है, बहुत कम रह जाती है, तो उस वक्त क्या करते हैं बच्चों, रिवर की डेप्थ को, रिवर के अंदर वाटर की डेप्थ को, सॉरी वाटर की डेप्थ मुझे बोलना चाहिए, वाटर की डेप्थ को बढ़ाने के लिए रिवर के सेक्शन को थोड़ा वाइड, वाइड, वाइड की जगह हम उसे थोड़ा कम करते हैं ताकि रिवर का जो अंदर जो वाटर का डेप्थ है वो राइज करे। क्लियर है पॉइंट। उसके लिए रिवर ट्रेनिंग कर सकते हैं। इसके अलावा हम क्या करते हैं, बैंक को इरोजन से बचाने के लिए रिवर वाटर किसी बैंक के दूर भेजने के लिए, मान लिया ये मेरा बैंक है, इस वाले बैंक पे मेरा बहुत फेमस मंदिर है और मैं नहीं चाहता इस बैंक पे कभी भी पानी फ्लड का पहुँचे, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर रिवर के वाटर को दूसरे बैंक की तरफ को डाइवर्ट करना चाहूँगा। ठीक है, आगे पढ़ेंगे इसे भी। सेडिमेंट को रिमूव करने के लिए, सेडिमेंट के डिस्पोजल के लिए, तो ये कुछ पॉसिबल कारण है जिनसे हम, जिनके कारण हम रिवर ट्रेनिंग करते हैं। रिवर स्ट्रक्चर के ओ आउट फ्लैंकिंग से बचने के लिए, ऐसा ना हो पानी रिवर स्ट्रक्चर को ही, रिवर के ऊपर जो आपने स्ट्रक्चर बनाया उन्हें ही डैमेज कर दिया, उनके ऊपर से पार हो जाए। क्लियर है पॉइंट।
<coughs> ठीक है, फी रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है you can call on the contact number, ठीक है, you can call on the contact number which is given in the description box. Okay, आगे बढ़ते हैं। आगे देखो बच्चों, रिवर आप देखो, आप देखते होंगे रिवर के अंदर कितनी हाइट फ्लड वेव्स आती हैं, कितनी टर्बुलेंस क्रिएट होती है जो नेचुरल रिवर है। तो नेचुरल रिवर आप सभी लोगों ने देखी होगी कितना हाई टर्बुलेंस रिवर के अंदर रहता है। ये टर्बुलेंस रिवर की बाउंड्रीज को तोड़ सकता है, ये रिवर, ये टर्बुलेंस रिवर के अंदर नेविगेशन में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, और ये टर्बुलेंस बहुत ज्यादा हैवी सेडिमेंट या स्टोन्स या बोल्डर्स उठाकर ला सकता है पहाड़ों से। तो इन टर्बुलेंस को भी मेंटेन हमें करना पड़ेगा। अब बात करते हैं रिवर की ट्रेनिंग को हम तीन प्रकार से क्लासिफाई करते हैं। पहला होता है हाई वाटर ट्रेनिंग, दूसरा होता है लो वाटर ट्रेनिंग, और तीसरा होता है बच्चों mean water training. High water training, low water training और मीन वाटर ट्रेनिंग, ये तीन प्रकार की रिवर ट्रेनिंग्स होती हैं। हम सबने पढ़ी हैं अगर हमने UKPSC-JE की पहले तैयारी की थी, लेकिन अब इन्हें थोड़ा और अच्छे से पढ़ने की जरूरत है। तो हाई वाटर ट्रेनिंग किसे कहते हैं? हाई वाटर ट्रेनिंग को बोलते हैं डिस्चार्ज ट्रेनिंग। डिस्चार्ज ट्रेनिंग का मतलब ये हो गया, जब फ्लड आएगी तो फ्लड के समय वाटर का लेवल बहुत हाई हो जाएगा, तो वाटर का लेवल अगर हाई हुआ तो वो रिवर के बैंक से बाहर जा सकता है, जिससे आसपास के एरिया पानी के द्वारा डूब सकते हैं। तो उनसे बचने के लिए हम हाई वाटर ट्रेनिंग करते हैं। कैसे करेंगे आगे डिस्कस कर रहे हैं। दूसरा हम करते हैं लो वाटर ट्रेनिंग। कई बार रिवर के अंदर वाटर की डेप्थ ड्राई सीजन में बहुत लो हो जाती है, जिससे नाव या बोट या फिर अपनी शिप चलाने में बड़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि पानी की जो मिनिमम गहराई है वो मेंटेन करनी चाहिए हमें। तो वह अगर नहीं रह पाई तो हमें लो वाटर ट्रेनिंग करके पानी की डेप्थ को बढ़ाना पड़ेगा। तो नेविगेशन के लिए हम कौन सी करते हैं? अरे के के गेमिंग, दो मिनट तो रुक जाओ, दो मिनट रुक जाओ, तुम्हें सारा बता दूंगा। 120 डिग्री कहां होता है, ठीक है, दो मिनट तो रुक जाओ। रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना होता है, 120 मीटर होता है, नहीं होता है। और रेडियस ऑफ कर्वेचर किस एंड पे कितना होता है, दो मिनट रुक जाओ बस, ठीक है। अगर तुम मुझसे पूछोगे तो मैं तुम्हें और भी चीजें बता दूंगा, ठीक है, और भी चीजें बता दूंगा एडवांस बैच में। दो मिनट रुक जाओ, वहीं आ रहे हैं, ठीक है। आपको, आपको <laughs> के के गेमिंग गाइड के, गाइड के बैंक पर कितना स्वीप एंगल होता है बच्चों, दो मिनट तो रुक जाओ, ठीक है। आपके लिए सब लेके आए हैं, ऐसा नहीं है कि कुछ छोड़ा है, लेकिन जिस रिदम में लेक्चर चल रहा है उस रिदम में चलने दो, ठीक है। और जो अगर आपको कोई क्वेरीज रहेगी ना, बची हुई चीजें एडवांस बैच में मैं कराऊंगा ही कराऊंगा, ठीक है। क्लियर है पॉइंट? आगे बढ़ते हैं। तो ध्यान से देखना, सबसे पहली चीज high water training. High water training का ऑब्जेक्टिव के के गेमिंग, बने रहना लेक्चर में, आपका आंसर आएगा। और जो आपका देखो, जो आपके डाउट है वो तो क्लियर होंगे, लेकिन जो आपके डाउट नहीं है वो भी क्लियर होंगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है, ये मेरी गारंटी है।
के के गेमिंग बने रहना, ठीक है। और जब आपको लगे कि आपका आंसर नहीं दिया गया, उसके बाद मुझसे आके बोलना सर आपने आंसर नहीं किया मेरा। क्लियर है पॉइंट? गाइड बैंक के बारे में आप पूछ रहे हो, गाइड बैंक के हेड पर आप पूछ रहे हो, तो गाइड बैंक के हेड पे ही बताएंगे आपको। क्लियर है पॉइंट? गाइड बैंक के हेड पे ही आपको बताएंगे, टेंशन मत लो इस चीज की। अगर कोई डाउट हो तो मुझे बता सकते हैं, अगर मुझे डाउट हो तो मुझे बता सकते हैं, ठीक है। कोई डाउट अगर किसी बच्चे का है तो। अब यहां पर बच्चों सबसे पहले अगर हम ध्यान से सोचें, बड़े ध्यान से, कि जो हाई वाटर ट्रेनिंग है, हाई वाटर ट्रेनिंग का मुख्य उद्देश्य फ्लड को कंट्रोल करना होता है। क्या चीज कंट्रोल करनी है हमें? फ्लड को, ठीक है। और यह वाटर ट्रेनिंग रिवर के क्रॉस सेक्शन को इस प्रकार बनाकर किया जाता है कि मैक्सिमम फ्लड सेफली पास हो जाए, कि मैक्सिमम फ्लड सेफली पास हो जाए। मेरी बात समझे? हमें हाई वाटर ट्रेनिंग का मतलब है फ्लड से बचाना है, और फ्लड से बचाने के लिए हम रिवर के सेक्शन को इस प्रकार तैयार करेंगे ताकि फ्लड सेफली पास हो जाए। फ्लड के सेफली पास होने से मेरा मतलब है वो किसी भी तरीके से आसपास के एरिया को नुकसान ना पहुंचाए और ना ही हमारे रिवर के अंदर कुछ एक्स्ट्रा प्लानीफॉर्म या फिर उसके सेक्शन में चेंजेस लाए। क्लियर है पॉइंट? ठीक है। वेट फॉर के के गेमिंग, इतनी जल्दी मत करो। जब आपने क्वेश्चन अच्छा पूछा है तो आप देख लो, तसल्ली कर लो, जो एडवांस बैच में पढ़ा रहा हूं क्या आपको मैं डिजर्व करता हूं कि नहीं करता हूं, क्योंकि बच्चे बड़े टैलेंटेड हैं। बच्चों को भी ये देखना है कि क्या सामने वाला टीचर उन्हें डिजर्व करता है कि नहीं करता है। मेरी बात ध्यान सुनना, एक तो होता है बच्चा, बच्चा जो बेसिक है, जो कमजोर है, उसे उठाना भी मेरा काम है, लेकिन मेरा काम यह भी है जो बच्चा पहले से कुछ जानता है उसे और ऊपर ले जाना, उसे और ऊपर ले जाना, ठीक है। तो वो भी आप देखो, डिजर्व करो, क्वेश्चन पूछो रैंडम, जितने आपके पास सवाल है आप क्वेश्चन पूछो, आप ट्राई एंड टेस्ट करो, ठीक है। आप टेस्ट करो पूरी तरह से। अगर मैं आपके टेस्ट में फेल होता हूं, आप मेरा कोर्स परचेज बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि आप मुझसे बेहतर जानते हैं, इसका अर्थ ये लगा सकते हो, ठीक है। क्लियर है पॉइंट? ओके। तो वाटर ट्रेनिंग के क्रॉस सेक्शन इस प्रकार बनाया जाता है कि मैक्सिमम फ्लड सेफली पास हो जाए। इसमें रिवर के दोनों साइड लेवीज या डाइक्स कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। इसमें रिवर के दोनों साइड हम लेवीज या डाइक्स कंस्ट्रक्ट करेंगे। क्या होती हैं लेवीज, क्या होती हैं डाइक्स, अभी आगे डिस्कस करेंगे। देखो सेशन बड़ा इंटरेस्टिंग होगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है, पिक्चर जब शुरू होती है ना थोड़ी स्टोरी बनने में टाइम लगता है, लेकिन जब वो बनती है तब मजा आता है, तब मजा आता है कि हाँ अब तो एंड देख के जाएंगे, ऐसा मजा आता है। तो वो दो मिनट रुक जाओ, पेशेंस रखो, ठीक है, पेशेंस रखो और उसके बाद आपको पूरी कहानी बताऊंगा, ठीक है। अब देखो लो वाटर ट्रेनिंग, इस वाटर ट्रेनिंग में डेप्थ को बढ़ाने के लिए बच्चों, डेप्थ को बढ़ाने के लिए नाम से ही पता चलता है लो वाटर। लो वाटर अगर है तो डेप्थ को बढ़ाना है हमें, ठीक है। इस ट्रेनिंग में फ्लो को सीमित क्षेत्र में कंफाइन किया जाता है। इस ट्रेनिंग में फ्लो को सीमित क्षेत्र में कंफाइन किया जाता है, मतलब हम बहुत ही नैरो स्पेस में फ्लो को लेकर आएंगे ताकि फ्लो डेप्थ बढ़ जाए। इसके बाद purpose of providing sufficient water depth in navigable channel during the low water period. उद्देश्य क्या है? नेविगेशन, नाव जहां, नाव या पानी के जो जहाज हैं वो सब चलाने हैं। जैसा आपने सुना होगा अभी इंडिया के अंदर एक बहुत बड़ा क्रूज लॉन्च किया है जिसका काम है गंगा पर लोगों को घुमाना। और मैं जान के बड़ा आश्चर्यचकित रहा कि 55 दिनों के टूर है उस पे और 50 लाख का खर्चा आने वाला है। मतलब लगभग लगभग एक दिन का 1 लाख रुपए का खर्चा है अगर आप उसका आनंद उठाना चाहते हो, ठीक है। तो ऐसा हमारा जो नया क्रूज है उसका आपने देखा भी होगा, सब लोगों ने देखा है, गंगा पे वो चल रहा है, ठीक है। और लग्जरियस क्रूज, क्रूज है, भारत के आम आदमी के लिए तो शायद वो है ही नहीं जितना मुझे समझ आता है, ठीक है, वो आपने देखा भी होगा। <coughs> आगे बढ़े, मीन वाटर ट्रेनिंग, क्लियर है पॉइंट। कौन कौन से मेथड होते हैं हमारे, हमारे मेथड कौन कौन से हैं ट्रेनिंग के? Marginal embankments, guide banks, groynes, pitching of banks, pitched island और मिसेलेनियस मेथड्स, ठीक है। ये सारे हमारे पास अलग अलग मेथड है। मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स, गाइड बैंक्स, ठीक है, groynes, pitching of banks, pitched island और हमारा मिसलेनियस मेथड। मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स क्या होते हैं बच्चों? बेसिकली ये फ्लड प्रोटेक्शन के मेजर होते हैं, ये हमें फ्लड प्रोटेक्शन के लिए प्रोवाइड करने होते हैं। और गाइड बैंक्स क्या होते हैं? ये वाटर को, वाटर को एक निश्चित दिशा में डेफिनाइट सेक्शन के अंदर फ्लो कराने के लिए बनाए जाते हैं। ग्रोनीज क्या होती हैं? ये वाटर को, वाटर को बच्चों डिफ्लेक्ट करती हैं। बेसिकली आप ये कह सकते हो बैंक के प्रोटेक्शन के लिए होती है, बैंक को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। सेम पिच्ड बैंक और पिच्ड आइलैंड का भी बच्चों रोल है, रिवर के बीच में ये तैयार किए जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ध्यान रखना मार्जिनल एम्बैंकमेंट क्या होते हैं, मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स क्या होते हैं, ध्यान से सुनना। मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स क्या होते हैं इससे पहले आपको पता चले मैं दिखा देता हूं। जब भी रिवर के किनारे, याद रखना इसे कंफ्यूज मत करना रिवर की कैनाल की लाइनिंग से, कैनाल की लाइनिंग अलग होती है, रिवर के अंदर डाइक्स बनाना या फिर मार्जिनल एम्बैंकमेंट्स बनाना अलग होता है। जब हम रिवर के किनारे पर, रिवर के किनारे पर कुछ एम्बैंकमेंट टाइप क्रिएट करके फ्लड वाटर को, एम्बैंकमेंट क्रिएट करके फ्लड वाटर को कंट्रोल करते हैं ताकि अगर फ्लड वाटर राइज करे तो आसपास के एरिया में ना भरे, तो उसे हम क्या बोल देते हैं, उसे हम बोल देते हैं मार्जिनल एम्बैंकमेंट, उसे हम क्या बोलते हैं? Marginal embankment. तो मार्जिनल एम्बैंकमेंट बेसिकली करते क्या है, ये अर्धन एम्बैंकमेंट होते हैं जिन्हें रिवर के पैरेलल बनाया जाता है। These are constructed parallel to the river. ये रिवर के पैरेलल कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं, ये रिवर के पैरेलल कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। यह बैंड्स, यह बंड्स, डाइक्स, लिवीज भी कहा जाता है। इन्हें बंड्स भी कहा जाता है, डाइक्स भी और लिवीज भी। इन्हें सबसे पहले एक साइंटिस्ट हुए थे बेल, या इंजीनियर कह सकते हैं, उन्होंने डिजाइन किया था। ठीक है, ध्यान रखना, यह सबसे पुराना फ्लड कंट्रोल मेथड है, यह सबसे पुराना फ्लड कंट्रोल मेथड है। और इस तरह से बनाते हैं जैसे कि, इस तरह से बनाते हैं जैसे कि आपके पास आ, अर्दन डैम का कंस्ट्रक्शन होता है। अर्दन डैम मतलब मिट्टी का बांध, ठीक है, उसी की आ, आप कंसिडरेशन लेके इसे तैयार करते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना इसका डिजाइन किसकी तरह होता है, अर्दन डैम की तरह होता है। वाटर साइड को पिचिंग के द्वारा प्रोटेक्शन दी जाती है। मतलब ये हुआ जो पानी वाली साइड है इसे पिचिंग करके प्रोटेक्शन देते हैं ताकि फ्लड अगर राइज करेगी तो एकदम से अर्दन जो, अर्दन जो सॉइल है या फिर सॉइल आप कहते हो वो एक्सपोज ना हो जाए। ठीक है, नहीं तो उसमें सीपेज या और तरह के कंडीशंस भी डेवलप हो सकती हैं। ठीक है, बात समझ आया। यह एक फ्लड कंट्रोल मेजर है, ये फ्लड कंट्रोल के मेजर है। एम्बैंकमेंट के साथ लॉन्चिंग एप्रन भी प्रोवाइड किया जा सकता है। लॉन्चिंग एप्रन क्या होता है अभी थोड़ी देर में आपको पूरी डिटेल में बताने जा रहा हूं। ठीक है, फुल डिटेल में आपको बताने जा रहा हूं। भाई सबके लिए हार्ड पेपर ही जाएगा। क्या क्या पढ़े बुक में तो बहुत कुछ है सर जी, थ्योरी में ज्यादा ध्यान दें या फिर एमसीक्यू में, प्लीज सर गाइड। देखो मैं आपको अपनी बात क्लियर बता देता हूं, मेरे पास जो सोर्सेज ऑफ स्टडी हैं वो चार से पांच बुक हैं। ठीक है, four to five books are there जिनसे मैं इरिगेशन इंजीनियरिंग पढ़ रहा हूं, खुद देख रहा हूं। और उन चार से पांच बुक्स के अंदर जो चीजें दी हुई हैं वो मैं कोशिश कर रहा हूं आपको बताने की। इसमें एक और पॉइंट है, लगभग दो हज़ार पंद्रह या सोलह, मेरे एग्जैक्टली ध्यान नहीं है, आईएस कोड में रिवीजन हुए हैं जो आपके आ, इन चीजों के बारे में डिटेल डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं, और वो आईएस कोड में रिवीजन्स आपकी बुक्स में नहीं हो पाए हैं। जैसे आपका एसके गर्ग या फिर बीसी पुनिया, शायद उनका लेटेस्ट एडिशन अभी नहीं आ पाया है या मेरे पास नहीं होगा, तो उनमें वो रिवीजन्स देखने को नहीं मिलते हैं, तो वहां थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो अगर आप अभी फोकस कर रहे हो, अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है तो आप ऑब्जेक्टिव फोकस करें, वो ज्यादा अच्छा है। ठीक है, ऑब्जेक्टिव फोकस करें तो वो ज्यादा अच्छा है। क्लियर है पॉइंट? आगे बढ़ते हैं। Effects of levees on flood flow. Levees से क्या फर्क पड़ता है बहाव पर? ठीक है, these are the points which are considered, these are the points which are considered के आपके फ्लड के ऊपर ये पॉइंट्स या ये अफेक्ट आने वाले हैं अगर आप लिवीज कंस्ट्रक्ट करेंगे। ठीक है, with the construction of levees, Flood water may be affected in this manner, और these are the points which are describing, which are describing the effect of construction of levees. Clear है पॉइंट? तो बात अगर हम आगे बढ़ाएं बच्चों, ये मैं आपको एडवांस बैचेस में कवर कराऊंगा, ठीक है। यहां पर अभी मैं आपको, हालांकि जो एडवांस बैचेस में कवर करा रहा हूं, देखो मेरी बात कई बार बच्चे गलत समझ लेते हैं, बच्चे ये सोच लेते हैं एडवांस बैच में तो बच्चा सिलेक्शन के लिए पढ़ रहा है, नहीं, एडवांस बैच में बच्चा पढ़ रहा है साढ़े सात सौ, सात सौ या उससे ऊपर नंबर के लिए, ठीक है, उससे ऊपर नंबर के लिए। मेरी बात ध्यान रखना, मेरा टारगेट यह है कि जो बच्चा एडवांस बैच में हो कम से कम उसे पीडब्ल्यूडी तो मिल ही जाए, ठीक है। उसके लिए मैं पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं अलग से, ठीक है, वो मेरी कोशिश है। खैर, अब यहां पर बच्चों देखो कहानी क्या है, मैं आपको सीधे शब्दों में बता देता हूं। जो आपका अर्दन एम्बैंकमेंट है वो कैसे कैसे फेल हो सकता है। पहली चीज कि उसके ऊपर से पानी उतर जाए, मतलब ओवरटॉपिंग हो जाए। पहली चीज मैं आपको क्या बता रहा हूं कि अगर आपके रिवर के ऊपर से पानी उतर गया, that is called overtopping, overtopping हो जाए, ठीक है। दूसरा क्या हो सकता है रिवर वाटर के साथ, बड़े ध्यान से देखना, वो सीपेज के कारण इसके अंदर से निकल जाए, सीपेज हो जाए, या उसके कारण पाइपिंग क्रिएट हो जाए। पाइपिंग समझते हो? पाइपिंग आप जानते होंगे सभी लोग, अगर नहीं जानते तो आगे इरिगेशन के लेक्चर्स में मैं बताऊंगा, ठीक है। तो मतलब अलग अलग कारण से, या फिर उसका शियर फेलियर ही हो जाए या पूरा टूट ही जाए वो, ठीक है, सीपेज के कारण फेलियर हो जाए या पाइपिंग हो जाए, उसके अंडरमाइनिंग जिसे बोल सकते हैं, या फिर उसके ऊपर से टूट जाए पानी, तो ये सब कारण हो सकते हैं आपके लिवीज, ठीक है। आपके लेवीज जो हैं, आपके लेवीज जो हैं वो ध्यान रखना अलग अलग कारणों से फेल हो सकते हैं। जैसे एक अर्दन डैम होता है, अर्दन डैम में तो हम पढ़ते हैं डिटेल में, सीपेज फेलियर होता है, हाइड्रोलिक फेलियर होता है, है ना, स्ट्रक्चरल फेलियर होते हैं, वो हम अर्दन डैम में डिस्कस करते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं आपके गाइड बैंक पर। गाइड बैंक क्या होता है बच्चों, एक बात ध्यान रखना बड़े ध्यान से, ये जो आपके लाई लिवीज या डाइक्स है ना, ये फ्लड प्रोटेक्शन कर रहे हैं सिर्फ। ये पानी जब ऊपर उठेगा तो उसे आसपास के एरिया में बहने से रोक देंगे, ठीक है। कई बार क्या होता है, अगर फ्लड नॉर्मली उठी तो ये दूर तक जा सकते थे, क्योंकि ये हमें कैसे पता कि फ्लड इससे भी ज्यादा आएगी, क्योंकि एक चीज होती थी खादिर, जो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में डिस्क्राइब किया था, उसकी वजह से हमें पता है फ्लड कहां तक जा सकती है, क्योंकि khadirs are the extreme limit of floods, ठीक है, जहां तक वो फ्लड पहुंच सकती है, कभी या कभी पहुंची है पास्ट में, ठीक है, उसके हिसाब से हमें पता है, तो हम इसीलिए अपने डाइक्स को उठा देते हैं, ठीक है। तो यहां पर ध्यान रखना। अब आते हैं गाइड बैंक्स। गाइड बैंक थोड़ा सा अलग ऑब्जेक्टिव रखते हैं। गाइड बैंक बच्चों फ्लो को एक निश्चित डायरेक्शन में फ्लो कराने के लिए बनाए जाते हैं। The purpose of guide bank is that flow occurs या flow happens in a definite direction, एक निश्चित दिशा में फ्लो हो, ठीक है। उसके लिए हम क्या बनाते हैं, <coughs> अरे सबके लिए है भाई ये क्लास, ठीक है, don't get confuse. Advance batch start हो चुके हैं, KK gaming advance batch already start हो चुके हैं, ठीक है।
अरे we to Kumar, आप समझते नहीं है। मैं दोबारा से सब बच्चों को बोलता हूं, if you need any discount, आपने हमसे पहले कोई कोर्स लिया था, कोई आपको डिस्कशन करना है तो एक बारी कोचिंग पे बात करें, ठीक है, एक बार कोचिंग में बात करें। अगर आपने पहले कोई इंटरव्यू का कोर्स लिया था तो एक बार कोचिंग में बात कर लें, ठीक है। अब देखो यहां पर मैं आपका नाम भी नहीं जानता हूं, आपकी आईडी के नाम भी के के गेमिंग, के टू कुमार, अब मैं कैसे पता करूंगा कि आप कौन बच्चे हो, ठीक है। तो ध्यान रखना, तो उसके लिए आपको बात करनी ही पड़ेगी। देखो अगर आप किसी डिपार्टमेंट में वर्क कर रहे हैं, आपके पास प्रिपरेशन के लिए शॉर्ट टाइम है, तो आप अपने शॉर्ट नोट्स तैयार करें और उन शॉर्ट नोट्स को फ्री टाइम में रिवाइज करें मल्टीपल टाइम्स, ठीक है। अगर आप पहले भी तैयारी कर चुके हैं तो अपने शॉर्ट नोट्स रखें अपने साथ 24 घंटे, जब भी आपको फ्री टाइम मिलता है you revise them free, you revise free notes, ठीक है। क्योंकि आप बहुत सारे ऑब्जेक्टिव नहीं लगा पाओगे ऑफिस में या फिर और सारे काम नहीं कर पाओगे, बट शॉर्ट नोट्स का आप रिवीजन ले सकते हो बीच बीच में, ठीक है, वो आप कर सकते हैं। खैर, तो अगर मैं बात करूं बच्चों, रिवर को एक्सियली फ्लो कराने के लिए बनाए जाते हैं। याद रखना गाइड बैंक क्या करते हैं, रिवर को एक्सियल फ्लो में लाने के लिए किए जाते हैं। खैर, गाइड बैंक्स बनते कहां हैं, सबसे बड़ी बात ध्यान रखना बच्चों, कभी भी आपका वियर हो, ब्रिज हो या कोई भी ऐसी स्ट्रक्चर हो, उसमें क्या चाहिए हमें कि रिवर एक निश्चित दिशा में चले, ठीक है। जैसे मान लिया वियर, ये ब्रिज बनाया हमने, तो ब्रिज के अंदर एक निश्चित दिशा में आपकी रिवर फ्लो हो, इसलिए हम क्या बनाते हैं, साइड में गाइड बैंक्स बनाते हैं ताकि वाटर एक निश्चित दिशा में फ्लो करे। मेरी बात समझ आया? गाइड बैंक कहां बनाते हैं, वियर, बैरेज या फिर कोई ब्रिज हो, इस तरह की स्ट्रक्चर के साथ में, इसके इस तरह की स्ट्रक्चर के पास में हम लोग क्या बनाते हैं, बिल्कुल यूथ की बुक कैसी रहेगी वो बताऊंगा। तो दिस, आप कह सकते हैं these are the guide banks. इनसे क्या होता है, इनसे क्या होता है, वाटर एक निश्चित दिशा में फ्लो करता है। ऐसा नहीं है कि वाटर इधर जा रहा है उधर जा रहा है, ऐसे झूल झूल के घूम रहा है, नहीं जा रहा है। वाटर को आपने जो रास्ता दिखाया वाटर उसी रास्ते के अलोंग चलता चला जाएगा, ठीक है। ये गाइड बैंक्स होते हैं। गाइड बैंक अलग अलग तरह के होते हैं, एक होता है स्ट्रेट, एक होता है डाइवर्जेंट, एक होता है कन्वर्जेंट, ठीक है। अलग अलग तरह के हो सकते हैं, अलग अलग जगह अलग अलग रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाए जाते हैं। खैर, अगर मैं आपसे बताऊं, अगर मैं आपसे एक बात बताऊं, गाइड बैंक्स देखो, ये आप देखो, मैं आपको दो चीजें बता देता हूं, यहां पे एक और बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीज बता देता हूं। मुझे जहां तक याद है आपके एग्जाम में कुछ क्वेश्चन आया हुआ था इस तरह का, ठीक है, आपके एग्जाम में कुछ क्वेश्चन आया हुआ था, जरा ध्यान से देखना सभी लोग, ठीक है, जरा ध्यान से देखना सभी लोग। या मैं ऐसे दिखाता हूं, ये आपका रिवर का बेड है, this is the bed of river, ठीक है, this is the bed of river and this is the level of water. ये आपका वाटर लेवल है, ये आपका रिवर के अंदर वाटर लेवल है। सपोज आपने इस पोजीशन पे, सपोज आपने इस पोजीशन पे कभी एक डैम कंस्ट्रक्ट कर दिया, आपने क्या कंस्ट्रक्ट कर दिया, कोई डैम या कोई वियर या कोई बैरेज, आपने कोई स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट कर दी जिससे पानी रुक गया। अब वाटर क्या होता है, वाटर यहां पे पाइल अप होता है, वाटर ऐसे उठता है, मेरी बात को ध्यान से देखना, पानी ऐसे उठता है, भाई रुकेगा तो पीछे उठेगा ना। तो पहले रिवर का लेवल ये था, अब रिवर के अंदर मैक्सिमम फ्लड लेवल क्या हो गया? This is maximum flood level जब वियर या बैरेज कंस्ट्रक्ट हुआ है तब। तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, जो मैक्सिमम फ्लड लेवल है आपका, मतलब मैक्सिमम जो है, उसे हम बोलते हैं एफ्लक्स। उसे हम क्या बोलते हैं? एफ्लक्स। जहां तक मुझे लगता है ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आया हुआ था कि जो रिवर का नॉर्मल लेवल है, अगर वियर और बैरेज कंस्ट्रक्ट कर दें तो उसके बाद जो मैक्सिमम फ्लड लेवल चला जाता है, उन दोनों के बीच के डिफरेंस को हम एफ्लक्स बोलते हैं। पढ़ा था ये बात आपने? ऐप पे सारे बैचेस शो होंगे राहुल राज, कोर्सेज में जाएं, ऐप पर सारे बैचेस शो होंगे, कोर्सेज में जाएं, ठीक है। अगर कोई डाउट है तो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो देख लेना, ठीक है। दीपक यूथ बुक ठीक है, अच्छी बुक है, लेकिन यूथ में कौन सी पढ़ रहे हो वो मुझे पता नहीं है, ठीक है। यूथ में भी अलग अलग बुक्स हैं। हमारे कोर्स में पेपर टू अप्रैल के अंदर खत्म हो जाएगा, ठीक है, पेपर टू अप्रैल में खत्म हो जाएगा, ध्यान रखना। तो ये हमने क्या किया, ये हमने क्या किया बच्चों, रिवर को किसी भी स्ट्रक्चर से पहले एक निश्चित दिशा में लाने के लिए हमने एक पा, एक एक मतलब आप ये कह सकते हो हमने पिचिंग की है साइड में, और पिचिंग के द्वारा रिवर एक निश्चित दिशा में लेकर आए हैं ताकि फ्लो इतने एरिया में कंफाइन रहे, ताकि स्ट्रक्चर से पहले हम पानी का एक निश्चित दिशा सेट कर पाए, ठीक है। इसीलिए हमने क्या बनाया, इसीलिए हमने बनाए हैं गाइड बैंक। सपोज करो ये ब्रिज है, ब्रिज का पियर यहां रख दिया, एक पियर यहां रख दिया, अगर रिवर का दिशा ही तय नहीं है तो बच्चों पियर पे खतरा आ सकता है, ठीक है। कॉन्टिन्यूअस फ्लड पियर को अटैक कर सकती है जो ब्रिज के अंदर है। क्लियर है पॉइंट? तो और सारे डेंजर खतरे भी आ सकते हैं, इसीलिए रिवर को हम किसी भी स्ट्रक्चर से पहले क्या करते हैं, एक निश्चित दिशा में लाते हैं, ठीक है। अब यहां पर आते हैं बच्चों अगले सवाल पर। यहां देखो, एक बच्चे ने मेरे से पूछा सर एंगल क्या होता है? <coughs> ध्यान से देखना, ये है एक, मैं ऐसे भी दिखाता हूं अभी आपको, ठीक है, मैं आपको आ, इस तरह से दिखाता हूं। ये ये आपका मान लो कोई ब्रिज है, इससे पहले आपका ये आपका रिवर वाटर है, ये आपका वाटर इधर से आ रहा है, ठीक है, ये कहलाता है हेड, मतलब जिस साइड से वाटर आ रहा है दैट इज कॉल्ड हेड. और अगर हेड पर हम एंगल देखें, if we consider the angle at head, it is in between 120 to 145। Radius 150 से 200 300 मीटर के बीच रहती है। रेडियस कितना रखते हैं, 150 से 300 मीटर, और आपका एंगल कितना रहता है, 120 से 145 मीटर। इसके बाद दूसरी पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या है बच्चों, यहां पर देखना, जब हम आते हैं डाउन स्ट्रीम पर, डाउन स्ट्रीम पर ये एंगल केवल, ये एंगल केवल रह जाता है 45 से 60 डिग्री, और यहां पर जो रेडियस रह जाती है बच्चों, अगर वो आपके पास आर है तो यहां पर केवल आर बाई टू तक, वैसे तो पॉइंट थ्री से पॉइंट फाइव आर है, लेकिन आप आर बाई टू याद रखेंगे। डाउन स्ट्रीम एंड पर गाइड बैंक्स के अंदर जो रेडियस रखते हैं वो आर बाई टू, एंगल रह जाता है 45 से 60 डिग्री, ठीक है, याद रखना। और अगर मैं आपको एक और बात बताऊं बच्चों, ध्यान रखना, इसे पूरा डिटेल एलेबोरेशन करूंगा मैं एडवांस बैच में, ठीक है, लेकिन मैं आपको फिर से बता दूं, यहां पर कुछ चीजें आपको बड़े ध्यान से देखनी है।
<clears throat> ये तो उसका प्लान टाइप हो गया, ठीक है, ये तो प्लान हो गया। अब ये भी पूछा जाता है गाइड बैंक की लेंथ क्या होनी चाहिए, गाइड बैंक की लेंथ क्या होनी चाहिए, ये भी सवाल पूछा जाता है बच्चों, ठीक है। गाइड बैंक की लेंथ क्या होनी चाहिए, ठीक है, गाइड बैंक की क्या लेंथ होनी चाहिए। अरे पहले ये बताओ समझ भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है, पहले ये बताओ समझ भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। क्या मैं पढ़ा रहा हूं और आपको नहीं समझ आ रहा है, ऐसा तो नहीं हो रहा है, ठीक है। सब बच्चे जल्दी से बता दो समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और वैसे यूट्यूब पे ये <clears throat> बात ज़्यादा पूछी नहीं जानी चाहिए, मुझे ऐसा लगता है जिसे नहीं समझ आ रहा वो छोड़ के भाग जाएगा। खैर आगे बढ़ते हैं, अगली कहानी की तरफ चलते हैं बच्चों। यहां पर ये जो साइड में आप देख रहे हो, this is called pitching. पहले मैं आपसे एक दो, दो चीजें पूछना चाहता हूं, आपको बात समझ आ रही है? ये ये आप जो देख रहे हैं ये समझ आ रहा है? ये आपका प्लान है, ठीक है, ये आपका प्लान है, ये ऊपर से देखने पता चल रहा है, ये आपका प्लान है, ठीक है, और ये आपका सेक्शन है, this is your section, clear है पॉइंट? ये आपका सेक्शन है, तो ये कहलाती है पिचिंग। और ये जो नीचे आपने प्रोवाइड किया है, this is called launching apron, इसे क्या बोलते हैं? लॉन्चिंग एप्रन बोलते हैं। तो गाइड बैंक के साथ लॉन्चिंग एप्रन और पिचिंग की जाती है। पिचिंग में क्या होता है बच्चों, इसके पीछे अर्दन एम्बैंकमेंट है। पिचिंग में क्या होता है, बड़े बड़े स्टोन्स हम रखकर, बड़े बड़े पत्थर रखकर हम बैंक को प्रोटेक्शन देते हैं, और यहां पर रिवर के बेड को प्रोटेक्शन देते हैं। नहीं तो क्या होता है, किनारों पर स्कोरिंग के कारण बहुत गहरे गड्ढे बन सकते हैं, ठीक है, ये कहलाती है पिचिंग। अब मैं चूंकि मैं बता रहा था कि जो लेंथ है वो कितनी रखी जानी चाहिए, तो याद रखना ये जो लेंथ है 1.25 से 1.5 एल के बीच में होती है, डिस्चार्ज पे डिपेंड कर सकती है। लेकिन जो डाउन स्ट्रीम साइड पर है, जो डाउन स्ट्रीम साइड पर है वो लेंथ बिल्कुल फिक्स है, ये डिस्चार्ज पे डिपेंड नहीं करती, ये 0.25 एल होती है। कितनी होती है डाउन स्ट्रीम पर लेंथ? 0.25 एल। याद रखना गाइड बैंक की जो लेंथ है वो कितनी होती है, 1.25 से 1.5 एल अपस्ट्रीम साइड पर, और डाउन स्ट्रीम एंड पर 0.25 एल। इसका एंगल कितना होता है अपस्ट्रीम हेड पर? 120 से लेकर 150 डिग्री, और डाउन स्ट्रीम पर यह एंगल 45 से लेकर 60 डिग्री के बीच होता है। इसके अलावा रेडियस कितनी होती है अपस्ट्रीम हेड पर? अपस्ट्रीम हेड पर जो त्रिज्या इसकी मानी जाती है वो मानी जाती है बच्चों लगभग 150 से 300 मीटर, और डाउन स्ट्रीम पर वही त्रिज्या आधी रख दी जाती है। क्लियर है पॉइंट? अपस्ट्रीम थोड़ा स्मूथ बनाया जाता है ताकि वाटर का जो फ्लो है, वाटर का वो फ्लो है वो धीरे धीरे कन्वर्ज हो, वो धीरे धीरे आपका सीमित अवस्था में आए। सर ये कौन सी बुक है जिससे अभी मैं यहां पर जितने भी डायग्राम जितनी भी चीजें लाऊंगा, तीन रेफरेंस बुक मैंने यूज की है, थ्री बुक्स मैंने यूज की है, अगर किसी के पास वो तीनों बुक को देख लेना, ठीक है, तीन रेफरेंस बुक्स मैंने यूज की है। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। <clears throat> अब ये बच्चे चाहते हैं <clears throat> <coughs> सर आप कहां से पढ़ रहे हो वो बताओ, हम भी वहीं से पढ़ेंगे, ठीक है। मार्केट में बहुत सारी बुक्स है, पढ़ लो, लेकिन मेरी बात ध्यान से सुनना, बच्चे का काम अलग अलग किताबों से पढ़ना नहीं होता। ये किताबें पढ़ी जाती हैं सेमेस्टर्स में, ये कंपटीशन में अगर तुम किताबें पढ़ने बैठे ना तो तुम्हारा सिलेक्शन रुक सकता है, ध्यान रखना, क्योंकि बुक्स में बहुत सारी चीजें होती हैं ना, पढ़ने के लिए बहुत टाइम लगता है। अगर आपका, क्योंकि देखो मैं पढ़ पा रहा हूं क्यों, मैं भी ऐसा नहीं था कि स्टूडेंट लाइफ में मैं एकदम पढ़ता था किताब, मुझे एकदम समझ आती थी। मैं इसलिए पढ़ पा रहा हूं क्योंकि मैं इन्हीं इसी फील्ड में हूं और इसी चीज में प्रैक्टिस कर रहा हूं। आप इसलिए बहुत जल्दी नहीं समझ पाएंगे बहुत सारी किताबें, क्योंकि आप बिल्कुल नए हैं, अभी आपने एक दो साल पहले ही तैयारी शुरू करी होगी। और मैं बच्चों इन चीजों को पढ़ते पढ़ते पढ़ाते पढ़ाते मुझे काफी टाइम हो चुका है, तो इसलिए बुक्स में से मुझे एकदम नजर आ जाता है इस बुक में क्या क्या अलग है, इस बुक में क्या क्या अलग है, तो वो टीचर के एंड पे रहता है, ठीक है। इसलिए मैं आप लोगों को यही बोलता हूं, <coughs> ठीक है पवार मयंक, इसलिए मैं आप लोगों को बोलता हूं कि जब मैं पढ़ाऊंगा तो बच्चों मैं हमेशा, मेरी एक ही आदत है, मैं अपने आप को अपग्रेड करता हूं। ये नहीं होता कि ये पीडीएफ मैंने पिछले साल भी पढ़ाई थी इस साल भी पढ़ाऊंगा, ठीक है। अलग अलग आपको देखने को मिलेगा, आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, रुकेंगे नहीं बढ़ेंगे बस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो याद रखना, केके गेमिंग आए नहीं वे भी, केके गेमिंग चले गए क्या यहां से? केके गेमिंग, गेमिंग आपका आंसर हुआ। खैर तो ध्यान रखना बच्चों, याद रखना, ये जो स्वीप एंगल है जो केके गेमिंग हमसे पूछ के गए थे अभी थोड़ी देर पहले 120 से 140। अब तुम कहोगे सर अभी तो 120 से 145 था, यही डिफरेंस हो जाता है अलग अलग बुक के रेफरेंस में, मैं आपको ये भी बता दूं, लेकिन एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं है। अरे केके गेमिंग कहां गए, केके गेमिंग कहां गए भाई? अभी तो थे आप यहां पर, मैंने कहा भी था, ठीक है, मैंने आपको कहा भी तो था, अभी बताने वाला हूं मैं आपको, ठीक है। देखो रिग्रेट मत करना, अगर आपको जो भी डाउट है पूछते रहना। खैर मैंने आपको यह भी बताया डाउन स्ट्रीम एंड पर रेडियस कितनी रखते हैं, अप स्ट्रीम पर कितनी होती है, स्वीप एंगल कितना होता है, मैंने आपको पहले ही बताया था 120 से ज्यादा रहता है, 120 टू 145 या 120 टू 140 आप आंसर मार्क कर सकते हैं। 45 से 60 ये रहता है। रेडियस मैंने बताई है कितनी रहती है, रेडियस को अप्रोक्सीमेटली सॉल्व कर सकते हैं 0.45 एल से, ठीक है। एल क्या है हमारा, मैंने बताया L equal to 4.75 under root of Q. किस किस बच्चे को इस फॉर्मूले को देख के कुछ कुछ याद आता है? इस फॉर्मूले को देख के कुछ कुछ याद आ रहा है? कौन कौन वो बच्चा है बताए जरा। 4.75 अंडर रूट क्यू, एल, एल की वैल्यू। अरे देख लिया विनीत का दोस्त हूं मैं। अब बताओ अमित कुमार <laughs> क्या कहना चाह रहे हो? केके गेमिंग चले गए, लगता हमारे बीच नहीं रहे केके गेमिंग, ठीक है।
चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो उन्हें स्वीप एंगल का आंसर मिल गया होगा अगर वो बाद में वीडियो देखेंगे तो। खैर ध्यान रखना बच्चों, आपके जो नोट्स मैं तैयार कर रहा हूं बहुत मेहनत से कर रहा हूं, ऐसा नहीं है कि ऐसे ही हो जा रहे हैं ये, इनमें आपको मैक्सिमम कंटेंट मिलेगा, आप एक्स वाई जेड कुछ भी पूछ लो। तो गाइड बैंक का स्वीप एंगल कितना होता है, 120 से लेके 145 डिग्री या 140 डिग्री आपको ऑब्जेक्टिव एग्जाम में मिल सकता है। हाँ ये याद आया ना इन्हें पैरामीटर निकालने का लेसी थ्योरी में, बिल्कुल दैट इज द एल, और एल के आधार पर हम रेडियस डिसाइड कर रहे हैं लगभग पॉइंट फोर फाइव, और एल के आधार पर ही बच्चों मेरी बात ध्यान से सुनना, एल के आधार पर ही हम उसकी लंबाई डिसाइड कर रहे हैं गाइड बैंक की। तो 1.25 से 1.5 होता है बेस्ड ऑन द डिस्चार्ज, और डाउन स्ट्रीम पर बिल्कुल फिक्स होता है 0.25 एल। स्ट्रक्चर के आगे का जो हिस्सा है वो डाउन स्ट्रीम है, स्ट्रक्चर के पीछे का जो हिस्सा है वो अप स्ट्रीम है। याद रहेगी ये बातें। खैर तो ये बात मैंने आपको बताई। अब आते हैं बच्चों इसके सेक्शन पर। ये तो हो गया इसका प्लान, टॉप व्यू देखने पर ऐसा लगता है, लेकिन इसका जो सेक्शन है, सेक्शन समझते हो ना, वो ऐसा दिखता है। यहां पर दो बातें आपसे पूछी जा सकती है, यहां पर दो बातें आपसे पूछी जा सकती हैं। पहला, जो ये आपने पिचिंग की है, इस पिचिंग की थिकनेस कितनी है। तो बच्चों याद रखना, पिचिंग की जो थिकनेस होती है वो इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, पॉइंट जीरो सिक्स क्यू की पावर वन बाई सिक्स, जहां पर टी मीटर में थिकनेस है पिचिंग की और क्यू डिस्चार्ज है क्यूमेक में। क्यू किसमें डिस्चार्ज है, क्यूमेक में। याद रहेगा ये बात। और उसके अलावा बच्चों लॉन्चिंग एप्रन कितनी चौड़ा, लॉन्चिंग एप्रन की कितनी चौड़ाई होती है, 1.5 डी। ये बहुत स्टैंडर्ड आंसर है, याद रखना। लॉन्चिंग एप्रन की चौड़ाई कितनी होती है गाइड बैंक्स में, ये होती है 1.5 डी। याद रहेगा, बड़ा स्टैंडर्ड आंसर है। <clears throat> बिल्कुल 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 ठीक है, बड़े बड़े अच्छा। अब मुझे एक बात बताओ, 1.5 डी ये हो गया, लेकिन यहां पर जो आपके पास लॉन्चिंग एप्रन है उसकी मोटाई कितनी होती है? लॉन्चिंग एप्रन की जो मोटाई होती है बच्चों, लॉन्चिंग एप्रन की जो मोटाई होती है 1.9 ऑफ टी। टी क्या है? पिचिंग। याद रखना पिचिंग की थिकनेस है टी और लॉन्चिंग एप्रन की है 1.9 टी। तो लॉन्चिंग एप्रन की थिकनेस होती है 1.9 टी और पिचिंग की थिकनेस कितनी लेते हैं? टी। तो T is the thickness of pitching. याद रखना एक और क्लॉज है टी के साथ, टी का वैल्यू कभी भी कम नहीं होना चाहिए दशमलव दो पांच मीटर से, या फिर या फिर स्टोन के डेप्थ से, या फिर स्टोन की डेप्थ से। अगर पिचिंग की अगर हम बात कर रहे हैं बच्चों, पिचिंग की जो डेप्थ है या पिचिंग की जो थिकनेस है वो कभी भी दशमलव दो पांच मीटर से कम नहीं होनी चाहिए या फिर स्टोन की डेप्थ से कम नहीं होनी चाहिए। और पिचिंग की जो मोटाई है उसे निकालने का फॉर्मूला है पॉइंट जीरो सिक्स क्यू की पावर वन बाई थ्री। सॉरी मैंने वन बाई सिक्स लिख दिया यहाँ पे, वन बाई थ्री, ठीक है, याद रखना ये बात। क्लियर है पॉइंट। रिजीम स्कोर डेप्थ क्या होती है? जहां तक वो पानी स्कोरिंग क्रिएट कर सकता है, तो फ्लड लेवल से लेके जितना वो गहरा काट सकता है उसे कहते हैं रिजीम स्कोर डेप्थ। और रिजीम स्कोर डेप्थ की वैल्यू लेसी थ्योरी में कितनी दी गई थी? Point four seven Q by F की पावर, ये था क्या फॉर्मूला या कुछ और था?
paper two का टाइमिंग क्या रहेगा? paper two का टाइमिंग किस चीज के लिए पूछ रहे हो राजा? पवन ये कह रहे हैं गुप्ता एंड गुप्ता में है ये क्वेश्चन। बच्चों इसीलिए तो मैंने कोर्स को इस तरह से डिजाइन किया है ताकि आपका कुछ ना छूटे। तुम्हें क्या लगता है इतने साल हो गए मैंने कभी गुप्ता एंड गुप्ता नहीं पढ़ी होगी क्या? मैंने पढ़ रखी है, मैंने वो सारी बुक्स अच्छे से पढ़ रखी हैं जो जो बुक्स आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट है। तो इसलिए आपको जो पढ़ा रहा हूं बच्चों आपके एग्जाम में आ सकता है और मैक्सिमम बच्चे नहीं करेंगे क्योंकि किसी को भी पढ़ाया या बताया नहीं गई है अधिकतर बातें, कुछ पता बताई जाती है। ऐसा नहीं मैं कहूंगा, कई बार बच्चे मुझसे कहते हैं सर बहुत ज्यादा हो गया कि आपको कैसे पता हमारे टीचर ने ये नहीं पढ़ाया होगा। भाई आपके टीचर ने पढ़ाया होगा, मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप ध्यान से देखो, टी का जो वैल्यू है पॉइंट जीरो सिक्स क्यू की पावर वन बाई थ्री लिया जाता है, that is the thickness of pitch. और लॉन्चिंग एप्रन की थिकनेस कितनी होती है वन पॉइंट नाइन टी, और लॉन्चिंग एप्रन की चौड़ाई कितनी रखते हैं वन पॉइंट फाइव डी। डी क्या है यहां पे बच्चों, डी क्या है, D is your depth of scour, ठीक है, D is your scour depth, याद रखना फ्लो डेप्थ नहीं है, स्कोर डेप्थ है। स्कोर कितना, जितना पानी स्कोरिंग क्रिएट कर सकता है, जितना वाटर स्कोरिंग क्रिएट कर सकता है, याद रखनी ये बात, D is your scouring depth, scouring depth है ये, डायग्राम से देखकर पता चलता है, बिल्कुल बिल्कुल रिजीम फॉर्मूला, बिल्कुल ठीक बात है। आगे बढ़े, अब आते हैं बड़े इंटरेस्टिंग से टॉपिक पे जिसका नाम है बच्चों ग्रोनी। यहां से मत छोड़ना, यहां से मत छोड़ना, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, ग्रोनी से क्वेश्चन पूछा जाता है। <coughs> निशा बड़ोनी कह रहे हैं पॉइंट फोर एट, हाँ पॉइंट फोर सेवन दिया है वैसे वो, ठीक है, कोई इशू नहीं है लेकिन उतना। अब आते हैं बच्चों ग्रोनी। ग्रोनी क्या है? ग्रोनी भी रिवर ट्रेनिंग वर्क्स है, ग्रोनी भी एक रिवर ट्रेनिंग वर्क है। और रिवर ट्रेनिंग वर्क क्या है बच्चों? अच्छा ध्यान रखना, जो भी चैनल पे नए हैं बच्चों, एडवांस बैच बेसिक बैच चल रहा है, कई बच्चों को अभी तक कंफ्यूजन है कि बेसिक बैच में क्या है, एडवांस बैच में क्या है। बच्चों एक बात बता देता हूं, एडवांस बैच में आपके शॉर्ट नोट्स बनवाने की कोशिश कर रहा हूं और उनके आधार पर आपके ऑब्जेक्टिव बनवा रहा हूं, ठीक है। एडवांस बैच उन बच्चों के लिए है जो पहले से थोड़ा बहुत जानते हैं और जिनका स्कोर UKPSC-JE या आपके किसी भी बैच में आपका लगभग लगभग ये मान के चलो आपका जो स्कोर रहा हो साढ़े पाँच सौ से ऊपर। इसके अलावा जो बेसिक बैच है वहां पर बेसिक और एडवांस दोनों चीजें पढ़ाई जा रही हैं, ठीक है। और ये जो लेक्चर मैं ले रहा हूं ये एसएससी, Haryana SSC वालों के लिए भी जरूरी है क्योंकि उनके syllabus में भी RIVER ENGINEERING टॉपिक दिया गया है, ठीक है। और आपको पता है सेवेंटी परसेंट टेक्निकल आने वाला है, तो वहां उन लोगों को भी ये पढ़ना ही है, ठीक है। <coughs> कोर्स का paper two री एग्जाम, हमारे यहाँ जो पेपर चल paper two चल रहा है वो सुबह में भी और शाम में भी दोनों टाइम चल रहा है paper two, ठीक है, मॉर्निंग में भी इवनिंग में भी, ठीक है। पिछले वीडियो में मैंने बताया था हमारा जो आ, लाइव क्लासेस हैं, मॉर्निंग 9:30 शुरू होती हैं। 9:30 से हमारा इरिगेशन है, इरिगेशन के बाद हमारा दूसरा टॉपिक होता है बच्चों, इरिगेशन के बाद हमारा सेकंड टॉपिक होता है, और वो सेकंड टॉपिक हमारा क्या है, इरिगेशन के बाद हम लोग कल नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग, ठीक है। उसके बाद हम लोग अपना हाइड्रोलॉजी फिनिश करेंगे, उसके बाद हम लोग इवनिंग में 5 बजे एडवांस बैच लेंगे, और एडवांस बैच के बाद हम लास्ट में बे, बेसिक बैच में और एडवांस दोनों में ही फ्लूइड मैकेनिक्स डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। बिल्कुल paper 2 में भी नोट्स बनेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं बच्चों, ग्रोनी क्या होती है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपको पढ़ने में अच्छा लगेगा। ग्रोनी रिवर वाटर के अंदर ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर होती है। क्या होती है ये? Transverse structure. तो ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर को, ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं बच्चों? ग्रोनी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ग्रोनी। और ग्रोनी रिवर वाटर के परपेंडिकुलर या किसी एंगल पर भी बनाई जा सकती है। अगर मुझे ग्रोनी बनानी है, ये मेरी रिवर है, ये रिवर का वाटर फ्लो कर रहा है, तो सबसे पहले जानो ये क्या है, ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर। मैं आपको दिखाता हूं, ये देख रहे हो, ये देख रहे हो, ये ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर ग्रोनी है। ये आप ध्यान से देखना, जब भी रिवर के अंदर ये ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर बनाई जाएगी, जिससे जैसे पानी उधर से आ रहा है या पानी इधर से जा रहा है, अभी दिख नहीं रहा है किधर से आ रहा है किधर से जा रहा है, लेकिन अगर ये ट्रांसवर्स आपकी क्रिएट की जाएगी ताकि पानी एक ही तरफ से चले, तो इसे हम कहते हैं ग्रोनी। इसे हम क्या बोलते हैं? ग्रोनी। ये देख सकते हो, ये भी ग्रोनी है, ये देख सकते हो, ये भी ग्रोनी है, ये देख सकते हो, ये लकड़ी की ग्रोनी है, ठीक है। ये ग्रोनी है रिवर के अक्रॉस बनाई जाने वाली। पहले तो ये बताओ, पूरा ओवरऑल क्लियर हुआ ग्रोनी क्या होती है? बिल्कुल UKPSC के लिए इरिगेशन का स्ट्रॉन्ग होना बहुत जरूरी है भाई, बिल्कुल ठीक कहा ये बात। तो इसीलिए इरिगेशन इतनी डेप्थ में भी आप लोगों को सबको पढ़ाई जा रही है। आपके किसी भी एग्जाम के लिए इरिगेशन का स्ट्रॉन्ग होना बहुत जरूरी है, क्योंकि इरिगेशन के काफी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, इरिगेशन के काफी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। ध्यान रहेगी ये बात आप सभी लोगों को, सभी लोगों को ध्यान रहेगी। कोई डाउट किसी बच्चे के मन में हो तो मेरे से भी, भी पूछ सकता है, और बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक आ गया है तो बने रहना। अब सुनो, ये ग्रोनी होती है ऐसे, रिवर का वाटर ऐसे फ्लो कर रहा है, ये ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर कहलाती है ग्रोनी। ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर क्या कहलाती है? ग्रोनी। तो ग्रोनी बच्चों याद रखना, ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर होती है, परपेंडिकुलर भी हो सकती है, किसी एंगल पर भी बनाई जा सकती है। ग्रोनी को स्पर्स या डाइक्स कहते हैं, ग्रोनी को स्पर्स या डाइक्स बोलते हैं, ठीक है, स्पर्स डाइक्स या फिर ट्रांसवर्स डाइक्स भी बोला जाता है। यह सबसे ज्यादा रिवर ट्रेनिंग वर्क में यूज की जाती है। तो most common structure used in the river training is groyne. The most important structure that is used in the river training is groyne, ठीक है।
अंशु शॉर्ट वीडियो, ठीक है, जो इरिगेशन में पढ़ा रहा हूं, एप्लीकेशन में डिटेल पढ़ा रहा हूं। RIVER ENGINEERING के दो पार्ट मैंने प्रॉमिस किए थे, RIVER ENGINEERING में खत्म कर रहा हूं यूट्यूब पे। पहला पार्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो फर्स्ट पार्ट का जो आप देखना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप देख सकते हो। खैर आगे बढ़ते हैं बच्चों। ग्रोनी आपकी कैसी होती है, ध्यान से सुनना। ग्रोनी आपकी निम्नलिखित प्रकार की हो सकती है, अट्रैक्ट, अट्रैक्टिंग आकर्षण करने वाली, रिपेलिंग दूर भेजने वाली, डिफ्लेक्टिंग बस दिशा बदल देने वाली, और सेडिमेंटिंग सेडिमेंट को कंट्रोल करने वाली है, सेडिमेंट को रोकने वाली ग्रोनी। तो ये हमारी चार तरह की मुख्य ग्रोनी है, फंक्शन के आधार पर वर्गीकरण हुआ है, इनके फंक्शन के आधार पर इनका वर्गीकरण हुआ है। पहली ग्रोनी हमारी क्या है बच्चों? द फर्स्ट ग्रोनी इज, <coughs> इस बार हॉकी आई थी, बिल्कुल इस बार हॉकी आई थी, इस बार चाहे आपका बल्ला आए इस बार हम छोड़ेंगे नहीं, ठीक है, हॉकी आए चाहे बल्ला आए इस बार हम छोड़ेंगे नहीं, बॉल के ऊपर हिट करेंगे ही करेंगे, क्लियर है। चाहे बल्ली, बल्ली क्या है, बल्ली पता क्या है, बल्ली तो नहीं बोलते, बाली बोलते, बाली भी एक ग्रोनी है। अब तुम कहोगे सब बल्ला बल्ला कर रहे, बाली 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 भी एक ग्रोनी है। अब तुम कहोगे बाली, बाली भी कोई ग्रोनी है, हाँ भाई बाली भी ग्रोनी, हॉकी भी है, बाली भी है, बर्मा भी ग्रोनी है, पाइल ग्रोनी होती है, ठीक है। ये सब चीजें मैं डिस्कस करूंगा आपसे एडवांस बैच में। क्वेश्चन कहीं से आ जाए छूटने नहीं देंगे, अगर आप सिंसियर बच्चे हो तो आपका पूरा ध्यान रखा जाएगा, ठीक है। अगर आप बस सिर्फ अपना एक मन में रखना चाहते हो मैं एग्जाम दूं तो वो अलग बात है, ठीक है, ध्यान रखना ये बात। <clears throat> बिल्कुल हाँ, बिल्कुल ऑफलाइन, ऑफलाइन भी क्लास होगी, ऐसी बात नहीं है ऑफलाइन नहीं होगी, ऑफलाइन भी क्लास होगी, लेकिन बच्चों ये क्लास मैं ऑफ ऑनलाइन कंटिन्यू करा रहा हूं ताकि आप सभी लोगों को पढ़ने को मिल जाइए, ठीक है। आर के आगे बढ़ते हैं बच्चों। सबसे पहले हम बात करते हैं हमारी सबसे इंपॉर्टेंट ग्रोनी, रिपेलिंग ग्रोनी। मेरी बात ध्यान से सुनना, सबसे इंपॉर्टेंट क्यों बोला, सबसे इंपॉर्टेंट क्यों बोला, क्योंकि सबसे ज्यादा यही यूज होती है रिपेलिंग ग्रोनी। ये प्रोटेक्शन में काम में आती है। प्रोटेक्शन मतलब बचाव में, किसके बचाव में, किनारों के, रिवर के किनारे को बचाने के लिए, रिवर के किनारे को बचाने के लिए हम कौन सी ग्रोनी बनाते हैं, रिपेलिंग ग्रोनी। ये कैसे बचा पाएगी वो भी देखते हैं, रिपेलिंग नाम क्यों रखा वो भी देखते हैं। सबसे पहली चीज, ग्रोनी दिमाग में सेट होना चाहिए, रिवर की चौड़ाई में बनाई जाती है जैसा कि चित्रों में दिखाया गया है, ठीक है। रिवर की चौड़ाई के अलोंग बनाई जाती है जैसा कि चित्रों में दिखाया गया है। अगर ये रिवर की चौड़ाई है तो चौड़ाई की दिशा में बनाई जाती है, अगर बहाव इधर जा रहा है उधर जा रहा है में कोई मतलब नहीं, ये चौड़ाई में बनाई जाती है जैसा कि प्लान में दिख रहा है, जैसा कि इस प्लान में दिख रहा है, ऐसे चौड़ाई में बनाई जाती है थोड़ी थोड़ी दूरी पर, थोड़ी थोड़ी दूरी पर हम चौड़ाई में बनाते हैं, रिवर ऐसे बह रही है, ठीक है। ये है हमारी ग्रोनी। अब जो रिपेलिंग ग्रोनी होती है इसकी क्या खास बात है, ये ग्रोनी अपस्ट्रीम की तरफ होती है। पानी इधर से आ रहा है ना बच्चों, पानी इधर से आ रहा है तो ये अपस्ट्रीम है, और पानी इधर जा रहा है तो ये डाउन स्ट्रीम है। तो इस वाली ग्रोनी का झुकाव किधर की तरफ होता है, इस वाली ग्रोनी का झुकाव अपस्ट्रीम की तरफ होता है बच्चों। <coughs> इस वाली ग्रोनी का झुकाव अपस्ट्रीम की तरफ होता है बच्चों, याद रहेगा सभी को।
बिल्कुल इस बार फ्रंट फुट पे खेलना है, बिल्कुल सही बात है। अभिषेक नोटियाल एडवांस बैच ले सकते हो, एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से एप्लीकेशन डाउनलोड करो, कोर्सेज में जाओ, एडवांस बैच आपको नजर आएगा, वो आप डाउनलोड कर लेना बस। हमारी क्लासेस शाम को पांच बजे शुरू हो रही हैं एडवांस बैच में। वैसे तो मॉर्निंग में डिटेल इरिगेशन भी पढ़ा ही रहा हूं उस बैच में, अभी मैं नहीं चाहता कोई बच्चा मेरे से जुड़ा और वो किसी भी तरह से फेल हो जाए, ठीक है। पेपर टू मतलब अगर बच्चा ले रहा है तो वो उसे विश्वास बन जाएगा, पेपर टू थाउजेंड रुपीज का है तो उससे विश्वास हो जाएगा कि वाकई में ये पढ़ा भी रहे हैं कि सिर्फ यूट्यूब पे आके बोल बोल रहे हैं, तो उसे यकीन दिलाने के लिए पेपर टू रखा गया है, ठीक है, ताकि आप समझ पाए कि हम लोग जो भी चीजें पढ़ा रहे हैं पूरी मेहनत से पढ़ा रहे हैं, लाइव क्लासेस में पढ़ा रहे हैं, क्योंकि कई लोग हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ टारगेट कर रहे हैं, मैं नहीं जानता किस कारण से, ठीक है। खैर इस बार इरिगेशन में पीएचडी करनी है, ठीक है। अरे पीएचडी तो बहुत बड़ी बात होती है, पीएचडी इतनी आसानी से नहीं होती, पीएचडी मैंने खुद ने नहीं करी तो तुम्हें कहां से कराऊंगा, ठीक है। <laughs> पीएचडी क्या होता है भाई, किसी एक ही सब्जेक्ट को पढ़ना, भी हमें एक ही सब्जेक्ट नहीं, ये क्वेश्चन आते हैं जो जो मैं बता रहा हूं, ये पीएचडी नहीं हो रही है, वो बात अलग है, तुम्हें पता नहीं है ये चीजें, ये पीएचडी नहीं हो रही, ये क्वेश्चन तुम्हारे एग्जाम में आते हैं बच्चों, तुम्हें पता नहीं है ये बात, ठीक है। बहुत मेहनत लगती है यहां तक पहुंचने में। अरे एडवांस बैच रिवीजन बैच ही मान लो, advance batch is a kind of revision batch, ठीक है। और री, री एग्जाम में बेसिक बैच भी है, वो भी एक तरह से आप अपना रिवीजन बैच कंसिडर करो। मेरी बात समझो, री एग्जाम जो दे रहा है, जो साढ़े पांच सौ से ऊपर था वो एडवांस में आ जाए, आप निश्चिंत रहो, जो आपको चाहिए वो मिल जाएगा। और अगर आपके नंबर थोड़े कम थे, 500 या उससे भी कम थे, तो आप बेसिक बैच में आ जाओ। बेसिक बैच में आपको बेसिक तो सीखने को मिलेगा, प्लस एडवांस तो मिलेगा ही मिलेगा। बेसिक बैच में दोनों चीजें हैं, बेसिक प्लस एडवांस दोनों, तो एडवांस के बैच भी उसमें दिखेंगे और बेसिक वाले तो दिखेंगे ही। लेकिन एडवांस बैच में केवल एडवांस बैच चीजें पढ़ाई जाएंगी, क्योंकि बेसिक में टाइम खराब करने से फिर कोई फायदा नहीं है जब हम हमारे कॉन्सेप्ट अच्छे हैं तो, ठीक है। ओके चलो भाई नेगी शुभम, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ध्यान से सुनना। तो अगर हम ये देखें अपस्ट्रीम की तरफ पॉइंटेड होती है, इससे होता क्या है, इससे होता क्या है, इस हिस्से में पानी रुक जाता है, इस हिस्से में पानी रुक जाता है। मेरी बात देखो, जो बच्चा बना रहेगा ना, बस पंद्रह बीस मिनट और बने रहो, अगर आपके कोई डाउट बच जाए ना तो मुझे कह देना सर ये डाउट बच गया, ये क्वेश्चन आया था, ये मेरे से नहीं बना, बस पंद्रह से बीस मिनट रुक जाओ, ठीक है। सारी डाउट्स आपके एक एक डाउट लेके आया हूं, बढ़िया से क्लियर करूंगा विद दीपक सकलानी कह रहे हैं कंटेंट आपका बहुत अच्छा है। भाई हमारे स्टूडेंट तो नहीं हो आप, दीपक सकलानी हमारे स्टूडेंट तो नहीं हो, कभी यूट्यूब पे मिसगाइड कर रहे हो बच्चों को। खैर <laughs> आपको पसंद आया होगा, लेकिन ध्यान से सुनना, बड़े ध्यान से। यहां पर ये स्टील पॉकेट है, मैं एक गारंटी देता हूं, एई का एग्जाम जा रहे हो ना, एई का एग्जाम, एई का एग्जाम दे लेना इसे पढ़ के, अगर आपके क्वेश्चन इससे बाहर आए, मैं एई की गारंटी ले रहा हूं, ठीक है। एई का एग्जाम भी देना इसे पढ़ के, अगर आपके क्वेश्चन इससे बाहर जाएं। और समझाने के लिए भी बच्चों सिंपल से सिंपल तरीका शुरू करता हूं, अगर कोई बेसिक भी बच्चा है ना, उसे बेसिक से बेसिक समझाता हूं।
आप बस ये गलतफहमी मत रहें कि आप लोगों को कभी भी मैं अगर पढ़ाऊंगा समझ नहीं आएगा। सिर्फ दो ही कारणों से आपको समझ नहीं आएगा, कि बस दो ही कारण होंगे जो आपको ना समझ आए। पहला कारण मैं समझाना नहीं चाहता हूं और दूसरा कारण तुम समझना नहीं चाहते हो। तो दो कारण में से अगर दोनों नहीं है, मैं समझाना चाहूंगा और अगर तुम समझना चाहोगे तो समझ आके रहेगा, नहीं आने का सवाल ही नहीं है। ठीक है, ध्यान रखना। <laughs> आया हूं आपका स्टूडेंट। एडवांस बैच की स्टडी प्रोसेस आप जाके देख सकते हैं एप्लीकेशन के अंदर एडवांस बैच है। एडवांस बैच के अंदर बच्चों आपको बुक्स के अंदर जितनी भी अच्छे से अच्छी चीजें लिखी है उन्हें एक्सट्रैक्ट करके शॉर्ट नोट्स बनवा रहा हूं, ताकि आप अलग-अलग बुक की तरफ भटके ना और बना लें तुरंत। ठीक है, बड़े ध्यान से सुनना। चलो आगे बढ़ते हैं। तो इससे होता क्या है, पानी जब यहां जमा रहता है तो पानी सारा उधर की तरफ जाता है। अब ध्यान से सोचना, ये तो एक साइड दिखा रखी है, मैं आपको एक, मैं एक बना के दिखाता हूं, मैं आपको एक बना के दिखाता हूं, ध्यान से देखना ये बात, अगर बड़े ध्यान से देखोगे समझ आएगी। ये आपका रिवर है मान लो, या इससे अगले पेज पे बनाते हैं, यहां पे बनाते हैं। ये आपका रिवर है, बड़े ध्यान से देखना, पूरा प्रोसेस समझा दूंगा और कभी भूलोगे नहीं फिर। ये आपका रिवर है, ठीक है, ये आपका रिवर का फ्लो है। तो ये हुआ हमारा अपस्ट्रीम और ये हुआ हमारा डाउन स्ट्रीम। और अगर मैं यहां पर बच्चों देखो, यहां पर ना, अगर मैं यहां पर एक स्ट्रक्चर ऐसा बना दूं, ये, ये स्ट्रक्चर मेरी कहलाती है repelling groyne. This structure is called repelling groyne, ठीक है। इस रिपेलिंग ग्रोनी की खास बात क्या है, अपस्ट्रीम की तरफ झुकी रहती है। एंगल कितना रहता है, एंगल 60 डिग्री टू 80 डिग्री। कई बार एग्जाम में कंफ्यूज करेगा, कई बार एग्जाम में कंफ्यूज करेगा, और कंफ्यूजन क्या रखेगा बच्चों, मैं आपको वो भी बताता हूं। कंफ्यूजन ये रखेगा, ये जो लाइन मैंने ड्रॉ की है, ये जो लाइन ड्रॉ की है, this is perpendicular to bank, this is 90 degree to bank, तो this line is perpendicular to bank. और अगर कोई लाइन बैंक के परपेंडिकुलर है तो ग्रोनी का एंगल उससे कितना बचेगा, आप कहेंगे 60 से 80 तो यहां है, तो ये बचा 10 डिग्री से लेके 30 डिग्री। तो कंफ्यूजन यहां रहता है, कई बार वो बैंक के साथ एंगल पूछता है, कई बार वो परपेंडिकुलर टू बैंक के साथ एंगल पूछता है। तो अगर कोई बच्चा ध्यान से क्वेश्चन पढ़ेगा उसे समझ आ जाएगा क्या पूछा है, उसे समझ आ जाएगा क्या पूछा है। <coughs> लेट हो गया। ये कौन है भाई, हमारे चैट बॉक्स में कौन आ गई है? गुलशेर भाई, तुम कौन गुलशेर हो पहले ये बताओ, ठीक है। ये चैट बॉक्स में कौन है भाई ये? ओके चलो खैर अभी डिस्कस नहीं करते, ठीक है, पढ़ते हैं बस, पढ़ाई पे ध्यान लगाते हैं, ठीक है। तो गुलशेर का नाम सुन के कुछ याद आ गया था, ठीक है, वो तुम्हें भी याद आ गया होगा। खैर तो बच्चों <laughs> ध्यान से देखना, वो ना हो भाई, ठीक है। इधर देखो 60 टू 80 डिग्री और ये 10 टू 30 डिग्री, ठीक है।
ओके, 60 टू 80 डिग्री और nine, 10 टू 30 डिग्री। और खास बात क्या है, क्योंकि पानी जब इधर से बह कर आ रहा है, आप सोचो सारा पानी इधर की तरफ रुक जाएगा क्योंकि इधर तो अटक गया पानी, तो इधर हिस्से में एक शांत पानी का पॉकेट बन जाएगा जिसे स्टिल पॉकेट बोलते हैं। लेकिन बच्चों दिक्कत क्या होगी, ये जब पानी यहां रुकेगा तो सारा पानी उधर की तरफ रिपेल होगा, तो उधर की तरफ अगर रिपेल होगा तो इससे होगा क्या, उधर वाला बैंक तो खतरे में आ जाएगा, ये वाला बैंक खतरे में है, लेकिन ये वाला बैंक बच जाएगा, ये वाला बैंक प्रोटेक्टेड हो जाएगा। तो जिस साइड ग्रोनी का कंस्ट्रक्शन हुआ है वो बैंक बच गया और उससे दूसरे वाला बैंक खतरे में। तो रिपेलिंग ग्रोनी से जिस साइड बनाई जाती है उस साइड का जो बैंक है वो तो बच जाता है, लेकिन जो दूसरे साइड का बैंक है वो खतरे में आ जाता है, उस पर स्कोरिंग शुरू हो जाती है। मेरी बात समझ आया? रिपेलिंग ग्रोनी से क्या होता है? और जैसे ही बहुत सारा वाटर, अरे कैसी बातें कर रहे हो यार, ऐसा नहीं बोलो किसी के बारे में, ठीक है। देखो एक बात ध्यान रखो, किसी के बारे में कभी गलत नहीं बोलना, नेगी शुभम कभी नहीं गलत बोलना, ठीक है, वो, वो गलत मत बोलना, ठीक है। अभी मैं लाइव हूं, मैं बहुत सारी चीजें ऐसे ही बोल नहीं सकता हूं जो मुझे बोलनी चाह, बोलना चाह रहा हूं, लेकिन बच्चों नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। जब हम लाइव होते हैं तो हमारे, हमारी जो बात है वो सिर्फ हमारे एक दो या तीन के बीच नहीं है, वो कई लोगों के बीच जा रही है। तो हमें अपनी जो, अ, एक कहते हैं ना मर्यादा कह लो आप, या फिर जो डिसेंसी कह लो, या आप ये कह सकते हो जो एक, अ, मैनर्स होते हैं, एटिकेट्स होते हैं, क्या कहूँ उसे, उसे समझना चाहिए, ठीक है। किसी के बारे में कभी इस तरह से लाइव में नहीं बोलना चाहिए। सबकी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट है, चाहे वो उसने कुछ गलत किया है चाहे उसने सही किया है, किसी के लिए भी बात करूं मैं, ठीक है। अब सबकी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट है, कभी किसी को बुरा मत बोलो, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़े, चलो, okay, thank you, thank you भाई Negi Shubham for retracting your message, okay. चलो आगे बढ़ते हैं भाई। अब बात आराम से सुनना, बात आराम से सुनना, इस बार पढ़ो, इस बार नंबर लाओ, इस बार कोई आपके बीच नहीं आएगा, ठीक है। ये स्टिल पॉकेट है, this is your still pocket, ठीक है। और याद रखना, जब हम यहां से चल रहे हैं, जब हम यहां से चल रहे हैं तो सारा का सारा वाटर इस ग्रोनी के सिर पर आकर लगेगा, इस ग्रोनी के हेड पर लगेगा। अब जब इस हेड पर लगेगा तो यहां पर वर्टिकल एडीज फॉर्मेशन होगी, वर्टिकल एडीज के फॉर्मेशन से यहां स्कोरिंग होगी। लेकिन ये जो स्कोरिंग हो रही है इसकी एक खास बात है, ये हमारे किनारे से दूर है, तो इस स्कोरिंग का असर इस वाले किनारे पर तो पड़ेगा नहीं, ठीक है। इस स्कोरिंग का जो यहां स्कोरिंग हो रही है इसका असर इस वाले किनारे पर नहीं पड़ेगा, इस वाले का असर पड़ेगा दूसरे बैंक पर। तो इसका मतलब हमारे वाला बैंक तो प्रोटेक्टेड है भाई, हमने अपने बैंक को प्रोटेक्ट किया, अपस्ट्रीम ग्रोनी बनाकर हमने वाटर को रिपेल कर दिया, हमने वाटर को फोर्स किया दूसरी तरफ, क्योंकि यहां पर एक शांत पॉकेट बन गया था, एसपी बोलते हैं शॉर्ट में, एसपी मतलब स्टिल पॉकेट, उसकी वजह से यहां पर स्कोरिंग हो गई, ये हेड, ये सॉरी जो वाटर यहां पर टकराया स्कोरिंग, और यहां पर बैंक ये वाला बचा रह जाएगा और पानी सेफली इधर चला जाएगा। लेकिन इस साइड में यहां पर सिल्टिंग हो सकती है, सॉरी यहां पर आपका वाटर तेजी से इधर की तरफ आगे की तरफ बढ़ जाएगा, उससे हमने ये बैंक बचा लिया। अब ऐसा नहीं है पानी में केवल एक ग्रोनी है, थोड़ी आगे जाओगे, थोड़ी आगे जाओगे तो हो सकता है आपको दूसरी ग्रोनी मिल जाए, ठीक है, दूसरी ग्रोनी मिल जाए। तो उन सब का काम है एक साइड को बचा के रखना। हो सकता है इस साइड पे कोई सिटी हो, कोई इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स हो, हम चाहते हैं हमेशा वाटर जो है वो उस साइड से होके गुजरे ताकि ये बचा रहे। इसका कई कारण हो सकते हैं, वो मैं आपको आगे चल के दिखा सकता हूं, ठीक है। तो हमें क्या क्या याद रखना है, रिपेलिंग ग्रोनी, रिपेलिंग ग्रोनी जो होती है बच्चों वो स्लाइटली अपस्ट्रीम की साइड पॉइंटेड होती है, अपस्ट्रीम की तरफ झुकी होती है। बैंक के नॉर्मल से, बैंक के नॉर्मल से कितना एंगल होता है, जैसा मैंने दिखाया, बैंक के नॉर्मल से, बैंक का नॉर्मल ये है 10 से 30 डिग्री, ठीक है, और बैंक के साथ कितना एंगल है, बैंक से 60 से 80 डिग्री का एंगल होता है। यह ग्रोनी वाटर को अपोजिट एंड पर डिफ्लेक्ट करती है और एडजेसेंट बैंक पर अपस्ट्रीम में स्टिल पॉकेट या शांत पानी बनाती है। रिपेलिंग ग्रोनी के नोज पर हैवी स्कोरिंग होती है, यह बात मैंने अभी आपको बताई। नोज माने क्या, नोज माने ये हिस्सा, दिस इज कॉल्ड नोज, ठीक है, this is called nose of groyne. बात समझ आ रहा है सभी को? अरे आज ये क्लास चल रही है योगेंद्र जेई, आज ये क्लास चल रही है। बिल्कुल सही मानता हूं मैं आपकी बात अभिषेक नोटियाल, बिल्कुल दुख होता है, लेकिन आप समझो, ठीक है, मैं लाइव में हूं, ठीक है, आप लाइव में हैं, तो हमें देखो किसी के साथ कभी भी पर्सनल दुश्मनी तो नहीं रखनी। दुख होता है, मुझे भी बहुत होता है, मैंने बच्चों को मेहनत से पढ़ाया था, मैंने कभी भी नहीं चाहता कि एग्जाम दोबारा हो, लेकिन कुछ कारण बच्चों आयोग ने बहुत सोच समझ के डिसीजन लिया होगा, या जो पुलिस प्रशासन है उन्होंने कुछ सोच समझ के डिसीजन लिया होगा। मैं क्वेश्चनिंग नहीं करना चाहता किसी के डिसीजन पे, क्योंकि मुझे नहीं पता वो किस आधार पे किस लेवल पे लिए गए हैं, और मैं ये मान के चलता हूँ जो भी डिसीजन ले रहे हैं हम लोगों से समझदार होंगे, ठीक है, बस समझदार होंगे। और साथ ही साथ एक और शब्द लगाना चाहता हूँ, ईमानदार भी होंगे, ये संभावनाएं रखता हूं, इसी के साथ मैं री एग्जाम को पढ़ा रहा हूं, ठीक है। अदरवाइज मैंने भी बहुत मेहनत से पढ़ाया था, हमारे यहाँ के बहुत बच्चे सेलेक्ट हो रहे थे। ये बच्चे अगर जो आपके लिस्ट में आ रहे हैं इन्हें हटा दो, इनसे हमें कोई मतलब नहीं है। इनके अलग भी हमारे यहाँ ईमानदार वाले बच्चे, मेहनत वाले बच्चे बहुत थे, ठीक है। क्योंकि देखो अब AIM CAMPUS से ए, कहते हैं बच्चे AIM CAMPUS से क्यों हैं? AIM CAMPUS से होने का एक ही मात्र कारण है, रुड़की क्षेत्र के आसपास से लेके आपके पहाड़ों के अंदर से भी काफ़ी बच्चे हमारे पास पढ़ने आते हैं। रुड़की में तो कोई बच्चा ऐसा होगा जो हमारी कोचिंग में आके ना गया हो। वो बात अलग है जिसके पास दिमाग या बुद्धि की थोड़ी सख्त कमी है वो हमारी कोचिंग में महीने दो महीने से ज़्यादा नहीं बैठ पाएगा, क्योंकि मैं ज़्यादातर ज़्यादा देर तक एंटरटेन नहीं करूंगा। आपके अंदर भी कुछ एनर्जी होनी चाहिए, आपकी भी कुछ जिम्मेदारी बनती है। सारी जिम्मेदारी मेरी नहीं है कि मैंने फीस लिया तो मैं आपके सिलेक्शन ही कराऊं। बच्चों सिलेक्शन के लिए आपकी भी कुछ जिम्मेदारी बनती है, आपको भी वो निभानी पड़ेगी। तो ऐसे बच्चे ज़्यादा दिन तक हमारी कोचिंग में नहीं रुक पाते जो बच्चे सिर्फ और सिर्फ अपने किसी और माध्यम से पेपर को लेना चाह रहे थे। तो दुख हमें भी होता है इसका, मैं आपको क्या ही इस चीज़ को बता सकता हूँ, ठीक है। प्रजापत एचएससी के लिए भी दो क्लास कर दो। देखो मैं आपकी क्लास का टाइमिंग तीन घंटे कर रहा हूं, लगभग साढ़े छः से लेके आपकी साढ़े नौ बजे तक क्लास में कंटिन्यू करूंगा, ठीक है। लेकिन दो क्लास करने से अच्छा मैं कोशिश करूंगा, देखो मैं प्रॉमिस नहीं कर पा रहा हूं, मैंने बहुत कोशिश की है आपकी दो क्लास करने की, सुबह के इरिगेशन और शाम को फ्लूइड मैकेनिक्स, लेकिन वो किसी वजह से नहीं हो पाई। लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा, कल के दिन मैं फिर ट्राई करूंगा ताकि आपको और मिल पाए। मैंने अपलोड किए हैं काफ़ी लेक्चर, आप देखो, ठीक है। प्रजापत कल कल फिर से मैं मैं आपकी तीन घंटे क्लास तो लूंगा ही लूंगा, लेकिन अब मैं ज़्यादा कंफर्मेशन नहीं कर सकता, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा कल सुबह को आपका लेक्चर दोबारा लाइव करने की, ठीक है प्रजापत। ओके, ग्रोनी रिपेलिंग वेलोसिटी हाई, बिल्कुल जब आप बहुत सारे पानी को छोटी सी जगह से लाओगे तो वेलोसिटी ज़्यादा हो ही जाएगी, वेलोसिटी बढ़ना लाजमी है, ठीक है, ध्यान रखना। हैवी स्कोरिंग होती है स्मॉल डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम साइड पर हैवी सिल्टिंग भी होती है, हैवी सिल्टिंग भी होती है, ध्यान रखना, यहां भी और यहां, क्योंकि यहां भी पानी रुका सही होगा तो यहां भी आपकी सिल्टिंग हो जाएगी, यहां भी सिल्टिंग हो जाएगी, तो यहां से पानी चला जाएगा। इससे फायदा यह होगा एक बैंक बचा रह जाएगा, एक बैंक खत्म। अट्रैक्टिंग ग्रोनी के कंपेयर में रिपेलिंग ग्रोनी अधिक सुटेबल होती है बच्चों, याद रखना। अट्रैक्टिंग ग्रोनी से ज्यादा यूज किसका करते हैं? रिपेलिंग ग्रोनी का करते हैं। <clears throat> आपका लाइव वाला हंड्रेड परसेंट समझ आता है, चलो बिल्कुल कोशिश करेंगे, ठीक है, कल कोशिश करूंगा। मैं कभी भी नहीं चाहूंगा आप लोगों का नुकसान हो, आपकी लाइफ का सवाल है। मैं अपनी तरफ से जितना कर सकता हूँ मैं पूरी कोशिश करूंगा कल से, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उत्तराखंड के बच्चे मेरे लिए हैं और हरियाणा के नहीं है, अब बच्चे हरियाणा के भी मेरे ही हैं, ठीक है। मैं पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। कल से मैं चाहे जो हो आपके लिए, कल से मैं पूरी कोशिश, क्या मैं वादा करता हूँ कल करूँगा ही करूँगा। जब आपने इतनी बार रिक्वेस्ट किया है मुझसे तो मैं आपकी भी दो क्लास करूँगा, ठीक है। अब इसके लिए मुझे चाहे जो भी करना पड़े, ठीक है। चलो जब इतनी मेहनत हो रही है थोड़ी और मेहनत करूंगा आ, लेकिन आपके लिए भी करूंगा, ठीक है। देखो मैं सिर्फ इसीलिए आपके सामने कोई और फैकल्टी अभी नहीं ला पाया हूं, क्योंकि जिन फैकल्टीज़ को मैं अप्रोच कर रहा हूं उन फैकल्टीज़ के पास समय की बहुत अभाव है, ठीक है। इसीलिए मुझे अकेले ही ये सब पढ़ाने पड़ रहा है, आप समझ सकते हो, ठीक है। और जेई का syllabus इतना भारी नहीं है कि कोई अकेला आदमी ना पढ़ा पाए। अकेला आदमी जेई का पूरा syllabus पढ़ा सकता है अगर ढंग से वो पढ़ा हुआ है। ऊपर लेवल पे जाएंगे तो शायद दो तीन लोग रिक्वायर्ड होते ही होते हैं, ठीक है। लेकिन जेई का लेवल मैं बड़े अच्छे समझता हूं और मैं आपको गारंटी देता हूं जो मैं पढ़ा रहा हूं ना AE के एग्जाम में भी ये बहुत बेनिफिशियल है। आप पढ़ के देखना कभी, ठीक है, किसी भी प्लेटफॉर्म पर, और आपको इन्फॉर्मेशन एक एक हुरूफ ज़्यादा ही मिलेगी, कभी कम नहीं मिलेगी। अट्रैक्टिंग ग्रोनी के कंपेयर में रिपेलिंग ग्रोनी अधिक सुटेबल होती है तथा रिवर ट्रेनिंग और बैंक प्रोटेक्शन के लिए रिपेलिंग ग्रोनी अधिक यूज की जाती है। याद रखना, रिवर ट्रेनिंग और बैंक प्रोटेक्शन बैंक प्रोटेक्शन के लिए कौन सी ग्रोनी ज्यादा यूज करते हैं? रिपेलिंग ग्रोनी का यूज ज्यादा किया जाता है बच्चों, याद रखना, ठीक है। ठीक है, मैं कभी भी ये नहीं कहूंगा कि कौन सर अच्छा है कौन नहीं, वो अच्छे हैं मुझे पता है, इसलिए कभी आपने मेरे मुंह से कुछ सुना भी नहीं होगा, ठीक है। मैं गलत बोलता ही नहीं हूँ किसी अच्छे इंसान के लिए, ठीक है। मैं देखता हूँ अच्छे से, सबको जानता भी हूँ, अच्छे से देखता भी हूँ, लेकिन मैं अभी ये नहीं जानता हूँ कि कौन टीचर कितना कॉन्सिस्टेंट है। मुझे कॉन्सिस्टेंसी नहीं समझ आती कि क्या मैं पूरे साल बच्चों के लिए जब मैं खड़ा हूँ कि नहीं खड़ा हूँ, या फिर मैं कॉन्सिस्टेंट नहीं हूँ, ये बात मुझे नहीं पता चल पाई है, ठीक है। तो वो एक रीज़न हो सकता है, ठीक है, वो एक रीज़न हो सकता है, नहीं तो कोई ऐसा इशू नहीं है। और मोस्ट प्रोबेबली होंगे सर, मुझे नहीं पता बस वो, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। खैर मैं अपनी तरफ से कोशिश करता हूँ आपका कोई लेक्चर छूटे ना, चाहे संडे हो चाहे मंडे हो। आज भी जो आपका लेक्चर सुबह होना था ना, अभी पता है किस वजह से हुआ है? कंप्यूटर के अंदर कुछ खराबी थी, जैसे SMPS समझते हो, स्विच मोड पावर सप्लाई, उसके अंदर कुछ गड़बड़ी थी, तो वो समझ नहीं आ पाया कि किस में खराबी है। फिर इन्वर्टर में समझते हो, साइन वेव इन्वर्टर होता है, वो मुझे ये सब जब दिक्कत आई ना, कल हिंदी का लेक्चर कट हो गया बीच से, तब मैंने इस चीज को ढूंढना शुरू करा कि प्रॉब्लम किस जगह है। तो बहुत टाइम लगा उस चीज को समझने में कि इन्वर्टर में भी हो सकती है, बैटरी में भी हो सकती है, आपके SMPS में भी हो सकती है, तो क्या कहाँ से शुरू करें, UPS के अंदर दिक्कत है कि नहीं है। तो वो खुद सोचने में, समझने में, ठीक करने में सिस्टम को टाइम लगा है, ठीक, उस वजह से आपका लेक्चर डिले हुआ है, ठीक है, अदरवाइज और कोई कारण नहीं था।
ठीक है, बिल्कुल मैं कोशिश ये करता हूं आपको सारी बातें समझ आए, ठीक है। पता पता समझ आने का पता क्या कारण है? समझ आने का आप समझोगे नहीं, समझ आने का ये कारण है, जब कोई बात उसकी जड़ से बताई जाए तो वो समझ आ जाती है, जब कोई बात उसकी जड़ से ना बताकर ऊपर ऊपर से बताने की कोशिश की जाए तो वो समझ नहीं आती है। जब कोई बात जड़ से बताई जाएगी ना, बिल्कुल उसका आधार उठा के कि एक छोटा बच्चा भी अगर समझने वाला है उसे समझाओ तब समझ आएगी। तो बातें खोलनी पड़ती हैं, जिसे कहते हैं ना खोलनी, परत दर परत खोलनी पड़ती है, तब वो समझ आती है। चाहे वो फिर किसी भी कैलिबर का बच्चा हो, उसे समझ आती है। फिर डिपेंड करता है वो बच्चा अपने से कितनी मेहनत करता है उसे रोकने के लिए अपने दिमाग में, क्योंकि आने के बाद जाएगी भी तो बात, तो उसे रोकने के लिए मेहनत लगती है, समझे? <coughs> आगे बढ़े, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगले पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला है हमारा अट्रैक्टिंग ग्रोनी। क्या है हमारा? अट्रैक्टिंग ग्रोनी, ठीक है। अट्रैक्टिंग ग्रोनी किसे कहते हैं? अट्रैक्टिंग ग्रोनी का मतलब होता है बच्चों, यह ग्रोनी रिवर फ्लो को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है, क्योंकि यह डाउन स्ट्रीम की तरफ झुकी होती है। किसकी तरफ झुकी होती है? डाउन स्ट्रीम की तरफ। याद रखना, अट्रैक्टिंग ग्रोनी कैसी दिखती है बच्चों? This is the attracting ग्रोनी, it is pointed toward down stream. इसका एंगल 45 से 60 डिग्री बताया गया है, मैं आपको बता दूं, this is given in BC Punmia book, लेकिन यही एंगल आपको 30 से 60 डिग्री दिया है के आर अरोड़ा की बुक में, ठीक है। और जहां तक मैंने देखा है एस के गर्ग की बुक में शायद ये एंगल मिस है, लेकिन याद रखना ये भी यहां से देखो, पहली बात तो याद रखना ये डाउन स्ट्रीम की तरफ झुकी होती है। अब ये डाउन स्ट्रीम की तरफ झुकी होती है तो इससे क्या फायदा और क्या नुकसान है वो भी समझने की कोशिश करना। हाँ बिल्कुल सही बात कहा पहाड़ी बुआई ने, मैं भी नहीं चाहता कि बच्चों का माइंड डाइवर्ट करना, लेकिन बीच बीच में वो कमेंट्स इस तरह के आ जाते हैं, रिएक्ट करना पड़ गया है, ठीक है। अब बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट करते हैं, मेरा भी बिल्कुल ध्यान डाइवर्ट होता है, बिल्कुल सही बात कही। अट्रैक्टिंग ग्रोनी और डाइवर्टिंग ग्रोनी, बच्चों डाइवर्टिंग ग्रोनी क्या है, रिपेलिंग ग्रोनी क्या है, पीछे की तरफ पॉइंटेड है, अट्रैक्टिंग ग्रोनी आगे की तरफ पॉइंटेड है। समझ आया होगा, एंगल 45 से 60 एक बुक में दिया, एक में 30 से 60 डिग्री भी दिया है, लेकिन यह रिवर फ्लो को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है, मतलब इसके अंदर क्या होता है, सारा पानी इधर की तरफ से आके ऐसे चलता है, और याद रखना ऐसे चलता है। और यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको फिर से बताता हूं, दोबारा से बनाकर, मैं आपको दोबारा से बनाकर बताता हूं। अगर ये आपकी रिवर है, अगर ये आपकी रिवर है बच्चों, और ये रिवर के अंदर मैं आपकी लगा देता हूं एक attracting ग्रोनी, this is your attracting ग्रोनी, और अट्रैक्टिंग ग्रोनी बच्चों यहां पर जो वाटर का फ्लो होता है वो सारा इधर से ऐसे चलता है, सारा इधर से ऐसे चलता है, ऐसे।
इधर से निकलता है, लेकिन सारा वाटर बच्चों इधर की तरफ से चलता है और यहां पर सारी स्कोरिंग होती है। तो ये जो स्कोरिंग हो रही है इस बेड के पास होती है, क्योंकि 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 बच्चों मेरी बात ध्यान से सुनना, जो रिपेलिंग ग्रोनी थी वहां पर स्कोरिंग यहां हो रही थी, लेकिन अट्रैक्टिंग ग्रोनी के अंदर, मेरी बात फिर से ध्यान से सुनना, लेकिन अट्रैक्टिंग ग्रोनी के अंदर स्कोरिंग यहां हो रही है डाउन स्ट्रीम एंड पर और near the bank, near the bank, ये नियर द बैंक है, इस वाले बैंक के पास हो रही है, यहां पर हो रही थी बच्चों, ये हो रही थी रिपेलिंग ग्रोनी में। रिपेलिंग ग्रोनी में जो आप, आपकी स्कोरिंग हो रही थी, स्कोर होल बन रहे थे, वो दूसरे बैंक के नजदीक थे, लेकिन यहां पर जो स्कोरिंग हो रही है डाउन स्ट्रीम पर इस वाले बैंक के नजदीक है उसकी तुलना में, ठीक है। तो ये वाली ग्रोनी इतनी बेनिफिशियल नहीं है इस बैंक को बचाने के लिए, भले ही दूसरे बैंक को ये बचाए, लेकिन इस बैंक के नजदीक स्कोरिंग होगी तो असर इस पे भी जाएगा। स्कोरिंग बनती है एडीज के जनरेशन से। बात समझ आ रही है? बिल्कुल <clears throat> बिल्कुल ध्यान रखना बच्चों, ध्यान से सुनो, बड़ी ध्यान से। यहां पर आपको यह कहा जा रहा है, यहां पर आपको यह कहा जा रहा है बच्चों, यहां पर आपको यह कहा जा रहा है अट्रैक्टिंग ग्रोनी में बैंक के नजदीक इसकी और स्कोर होल बनता है। अट्रैक्टिंग ग्रोनी में बैंक के नजदीक स्कोर होल बनता है, तो scour formation take place near the bank, याद रखना। अट्रैक्टिंग ग्रोनी में बैंक के नजदीक, ये एंगल मुझसे गलती से लिखा गया है, इसे मैं काट देना पसंद करूंगा, ठीक है, इसे मैं बिल्कुल हटा देना पसंद करूंगा। ये जो एंगल है, कभी आप ऐसा लिख लो, ये नहीं है एंगल अट्रैक्टिंग का, ये रिपेलिंग का मिसप्लेस हो गया यहाँ पे। तो इस एंगल के लिए मैं आपके लिए क्या लेकर आया हूं, इस एंगल की जगह मैं आपको बताना चाहता हूं, यहां पर आपका जो एंगल है बैंक के साथ वो 45 डिग्री से 60 डिग्री के बीच कहा जाता है, और अगर एक वैल्यू चुननी हो तो 60 ही चुन लेना बस, ठीक है। और एक बुक में मैंने बताया 30 से 60 भी दिया गया है। अट्रैक्टिंग ग्रोनी में बैंक के नजदीक स्कोर होल बनता है तथा अट्रैक्टिंग ग्रोनी में अपस्ट्रीम फेस पर मुख्य रूप से अटैक होता है, वह अपस्ट्रीम फेस को अधिक प्रोटेक्शन दी जाती है। यहां पर अपस्ट्रीम फेस को अधिक प्रोटेक्शन दी जाती है क्योंकि सारा पानी पहले इधर जाएगा फिर इधर से आएगा, ठीक है, ध्यान रखना ये बात। क्लियर है पॉइंट? ये अट्रैक्टिंग ग्रोनी अपोजिट बैंक को प्रोटेक्शन देते हैं क्योंकि ये अपने से जुड़े बैंक की साइड को अट्रैक्ट करते हैं। अट्रैक्टिंग ग्रोनी कॉमनली यूज नहीं की जाती, these are not used commonly, याद रखना, ये सिर्फ याद रखने वाला पॉइंट है। इस प्रकार से सही होता है, ग्रोनी में सिल्टिंग अब्सेंट होती है, इस प्रकार के प्रोटेक्शन सही प्रकार से नहीं होता, वह कर्मागत ग्रोनी में सिल्टिंग अब्सेंट होती है, सिल्टिंग नहीं हो पाती है उतने लेवल पर जितनी पहले थी। लास्ट है हमारी इसमें डिफ्लेक्टिंग ग्रोनी और इसके बाद है सेडिमेंटिंग।
बिल्कुल सही बात है। अब यहां पर डिफ्लेक्टिंग ग्रोनी की खास बात क्या है बच्चों, देखो ये ना आपकी डाउन स्ट्रीम की तरफ ना अप स्ट्रीम की तरफ, ये बिल्कुल परपेंडिकुलर है आपकी बैंक से, और आपका वाटर यहां पर रिपेल ना होने की बजाय बस डिफ्लेक्ट होता है। मतलब ये फोर्स नहीं कर रहा है पानी को कि उधर जाओ, बस ये दिशा को दे रहा है कि इधर से ही निकलना है आपको। तो डिफ्लेक्ट करना और रिपेल करने में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है, ध्यान रखना। यह ग्रोनी तो बैंक के परपेंडिकुलर या स्लाइटली अपस्ट्रीम की तरफ झुकी होती है, अगर झुकी भी होगी थोड़ी सी अपस्ट्रीम की तरफ झुकी होगी। ये वाटर को केवल डिफ्लेक्ट करती है, ना कि आपका रिपेल। यह ग्रोनी केवल लोकल प्रोटेक्शन दे पाती है, केवल और केवल लोकल प्रोटेक्शन दे पाती है, मतलब स्थानीय रूप से ही बचा पाती है, ठीक है, ध्यान रखना ये बात ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखो ये आपको एक इमेज दिखाई गई है ऊपर से, ये आपकी एक ग्रोनी है। इस ग्रोनी ने क्या किया, वाटर को फोर्स किया है इधर से चलने के लिए। अगर पानी के अंदर ये ग्रोनी हटा दूं तो सारा पानी इधर से होकर जाता, तो ये वाला बैंक खतरे में था, इस वाले बैंक पर इरोजन हो सकता था। तो ग्रोनी ने क्या किया, वाटर को उधर डाइवर्ट किया ताकि पानी उधर से जाए, उधर इरोजन होता हो हो जाए, इधर ना हो, क्योंकि इधर शायद कुछ गांव या कुछ कस्बा बस्ती हो सकती थी। तो इसीलिए हमने यहाँ ग्रोनी बनाकर सारे पानी को उधर से डिफ्लेक्ट कर दिया। अब जैसे हम लोग क्या करते हैं, मंदिरों में जाते हैं, घाट पर जाते हैं, तो वहां भी अगर हम चाहते हैं पानी का बहाव नियंत्रित कर दें, जिसमें लोग आराम से डुबकी लगाएं और अगर कोई बह जाए तो यहां अटक जाए, तो उसके लिए भी हम एक ग्रोनी बना सकते हैं ताकि पानी आगे से निकले और जहां हम हो वो शांत सा ही पानी हो। बिल्कुल स्लाइटली पॉइंटेड अपस्ट्रीम, बिल्कुल ठीक है, बात ध्यान रहेगी सभी को। डिफ्लेक्टिंग ग्रोनी क्या होती है, डिफ्लेक्टिंग ग्रोनी अगर समझ आया, लास्ट हमारी है सेडिमेंटिंग ग्रोनी, बस बात हमारी खत्म होने जा रही है अब। सेडिमेंटिंग ग्रोनी ऐसी ग्रोनी होती है जो वाटर के फ्लो को बिना रिपेल बिना डिफ्लेक्ट किए डिपॉजिट सेडिमेंट को रोक देती है, सेडिमेंट को कंट्रोल करने का काम करती है। और पर, पारगम्य ग्रोनी, परमेबल ग्रोनी इसी का एग्जाम्पल है, परमेबल ग्रोनी इसी का एग्जाम्पल है। कई बार हम कई बार हम ऐसी ग्रोनी बनाते हैं स्टोन की या अन्य मटेरियल की जिसके बीच में से पानी होकर जाता है और पीछे सारा रेत मिट्टी सब पीछे रोक देते हैं, तो उसे परमेबल ग्रोनी कह लेते हैं, या फिर बच्चों सेडिमेंट्री ग्रोनी। परमेबल ग्रोनी में अलग अलग तरह की ग्रोनी है, ट्री ग्रोनी है, बाली है, ठीक है, इसके अलावा पाइल ग्रोनी है, तो अलग अलग ग्रोनी आती है परमेबल में। एडवांस बैच में और डिटेल में देख लेंगे ताकि ऑब्जेक्टिव छूटने की संभावनाएं खत्म हो जाए, ठीक है, बिल्कुल आगे बढ़े। अच्छा, स्पेशल टाइप की ग्रोनी किसे बोलते हैं? एक होती है हमारी डैनी या T headed groyne, T headed groyne होती है बच्चों। एक होती है hockey headed groyne, hockey head groyne, hockey ग्रोनीज भी बोलते हैं, ठीक है। दो तरह की ग्रोनी होती है, स्पेशल ग्रोनी की कैटेगरी में आती है। अब तुमसे यह सवाल पूछ सकता है ये हॉकी हेड ग्रोनी कैसी होती है? ये अट्रैक्टिंग ग्रोनी का एक टाइप है, अट्रैक्टिंग ग्रोनी का एक टाइप है, याद रखना, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। और मुझे जहां तक याद है इस बार, मुझे जहां तक याद है इस बार शायद एक बच्चा बता भी रहा था, ऐसा कुछ क्वेश्चन आया हुआ है। डी टी हेडेड ग्रोनी जो होती है बच्चों 1880 में डैनी के द्वारा बनाई गई थी, वो डैनी नहीं जो पिक्चर में आता था, ठीक है। ग्रोनी की में एक एक्स्ट्रा क्रॉस ग्रोनी प्रोवाइड की जाती है ताकि बैंक को प्रोटेक्शन प्रोवाइड हो सके। बच्चों देखो, ये आपकी टी हेडेड ग्रोनी है जिसे आप देख रहे हो, इस ग्रोनी के साथ एक क्रॉस ग्रोनी दे दी, मतलब एक क्रॉस आपका एलिमेंट दे दिया ताकि यहां पे जो हेड था यहां पर हेड को बचाया जा सके, नहीं तो बहता हुआ पानी इस हेड का सत्यानाश कर सकता है, इसमें से पत्थर उखाड़ उखाड़ के बाहर फेंक सकता है। इसीलिए हमने पानी को काटने के लिए एक यहां पर पानी को बचाने के लिए यहां पर एक क्रॉस ग्रोनी लगाई या क्रोनी के अंदर एक क्रॉस एलिमेंट लगाया जिसे हम टी हेडेड बोलते हैं। इसमें खास बात यह है, अपस्ट्रीम में लेंथ ज्यादा होती है, इधर लेंथ ज्यादा होती है, इधर लेंथ शॉर्ट होती है, इधर लेंथ ज्यादा होती है, इधर लेंथ शॉर्ट होती है। याद रहेगी ये बात। ये होती है हमारी टी हेडेड ग्रोनी, याद रखना। टी हेडेड ग्रोनी, ग्रोनी के नोज पर बेटर सेफ्टी प्रोवाइड करती है, अट्रैक्टिंग ग्रोनी के सिमिलर इसमें भी बैंक प्रोटेक्शन के लिए यूज नहीं किया जाता। ये भी सॉरी ये वाली <clears throat> यहां पर भी हम क्या करते हैं, हेड को या नोज को, ये बात यहां पे भी सही थी और यहां पे भी सही थी। इस ग्रोनी में एक्स्ट्रा ग्रोनी क्रॉस क्रॉस ग्रोनी प्रोवाइड की जाती है ताकि बैंक को प्रोटेक्शन दिया जा सके या आपके जो नोज है उस पर ज्यादा हीट ना पड़े। क्रॉस ग्रोनी का मेन प्रोटेक्शन देने के लिए बनाई जाती है, ध्यान रखना। मेन ग्रोनी को प्रोटेक्शन देने के लिए क्रॉस ग्रोनी बनाई जाती है। क्रॉस ग्रोनी को अप स्ट्रीम में अधिक लंबाई में तथा डाउन स्ट्रीम में कम लंबाई में रखा जाता है, क्योंकि उसका मेन पर्पज ही अप स्ट्रीम साइड पर है, ठीक है, उसका मेन पर्पज ही अप स्ट्रीम साइड पर है। अब लास्ट में मैं आपको दिखाता हूं टी ग्रोनी। टी ग्रोनी अट्रैक्टिंग ग्रोनी होती है, बस इसमें थोड़ा कर्वेचर प्रोवाइड करते हैं ताकि यहां पर नोज पर अच्छी सेफ्टी मिल सके, ठीक है। ग्रोनी के नोज पर बेटर सेफ्टी प्रोवाइड करती है अट्रैक्टिंग ग्रोनी, याद रहेगी ये बातें, ठीक है। अब यहां पर एक डायग्राम मैं आपको दिखा रहा हूं, इस डायग्राम के बाद आपका कोई डाउट नहीं बचेगा ऑब्जेक्टिव के पॉइंट से, ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई डाउट नहीं बचेगा। सबसे पहले ध्यान से देखो, सबसे पहले ध्यान से देखो कहां कहां स्कोर होल बनते हैं। अगर अट्रैक्टिंग ग्रोनी है तो स्कोर होल डाउन स्ट्रीम पर बनता है और बैंक के नजदीक बनता है, याद रहेगी ये बात। स्कोर होल कहां बनता है? अट्रैक्टिंग ग्रोनी के अंदर स्कोर होल बनता है बैंक के नजदीक और डाउन स्ट्रीम पर। जबकि आपकी डिफ्लेक्टिंग ग्रोनी अगर है जो थोड़ी सी पॉइंटेड होती है, वहां पर केवल स्कोर होल थोड़ा बहुत अगर बनेगा तो आप, आपका हेड की तरफ बनेगा, जबकि रिपेलिंग ग्रोनी में स्कोर होल बिल्कुल हेड के आसपास बनता है, ये ध्यान रखना। जो आपकी सेडिमेंटिंग ग्रोनी है बच्चों, सेडिमेंटिंग ग्रोनी के अंदर आपकी स्कोर होल्स जरा हेड पर ही बनते हुए दिख रहे हैं, लेकिन बच्चों याद रखना यहां पर सिल्ट पॉकेट भी बनता है रिपेलिंग ग्रोनी में इधर की तरफ।
यहां अंदर की तरफ सिल्टिंग पॉकेट भी बनता है। यहां पर स्कोर होल कहां बनते हैं, चूंकि अट्रैक्टिंग ग्रोनी है डाउन स्ट्रीम पर ही बनेगा, और टी हेडेड ग्रोनी में अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम दोनों साइड में स्कोर होल फॉर्मेशन होता है। टी ग्रोनी में दोनों तरफ स्कोर होल का फॉर्मेशन देखने को मिलता है, अप स्ट्रीम भी और डाउन स्ट्रीम भी। लेकिन जो मेन ग्रोनी है वो बची रहती है, क्योंकि उससे आगे और उससे पीछे ही बनते हैं स्कोर होल्स। ठीक है, स्कोर होल मतलब गहरे गड्ढे में। ठीक है, बात याद रहेगी सभी को। बस अब लास्ट हमारा पॉइंट बचा है बच्चों, स्पेसिंग वगैरह पूछता है ग्रोनी की, स्पेसिंग वगैरह पूछता है, ठीक है, वो सब चीजें हमें ध्यान रखनी है। बेंडलिंग क्या होता है, ये सब मैं चीजें एडवांस बैचेस में कराऊंगा आप लोगों को, लेकिन उससे पहले मैं आपको दो तीन चीजें और बता देता हूं। ठीक है, दो तीन पॉइंट्स और आपको क्लियर कर देता हूं ताकि आपको समझ आ जाए। ध्यान से देखना, एक पॉइंट आपसे एग्जाम में पूछेगा, स्पेसिंग ऑफ ग्रोनी कितनी लेते हैं, ये भी एग्जाम का बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम के अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्रोनी की स्पेसिंग कितनी होती है। आज पता चला ग्रोनी क्या होती है, चलो ठीक है <laughs> अभी तक नहीं पता चल पाया था, ठीक है। ग्रोनी की जो स्पेसिंग होती है, दो ग्रोनी के बीच की दूरी, ग्रोनी की स्पेसिंग इस बात पर डिपेंड करती है कि बैंक किस प्रकार का है। किनारा कॉन्वेक्स भी हो सकता है, कॉन्केव भी हो सकता है, स्ट्रेट भी हो सकता है, तीनों प्रकार के हो सकते हैं। जैसे ये अगर मैं यहां प्रोवाइड कर रहा हूं तो ये मेरा किनारा अंदर से देखने पर कॉन्वेक्स है, अगर मैं यहां ग्रोनी प्रोवाइड कर रहा हूं, ये किनारा अंदर से देखने पर कॉन्केव है। तो ग्रोनी के अंदर जो आपका कॉन्वेक्स किनारा और कॉन्केव दोनों में से किसी भी तरफ प्रोवाइड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ग्रोनी कॉन्वेक्स साइड पर प्रोवाइड की जा रही है, कॉन्वेक्स मतलब और कॉन्केव मतलब अंदर खड़े होकर देखना है, ये है हमारा कॉन्वेक्स और ये वाला साइड है हमारा कॉन्केव। अगर ग्रोनी कॉन्वेक्स बैंक पर प्रोवाइड की जा रही है तो स्पेसिंग अधिक रखी जाती है और कॉन्वेक्स बैंक पर स्पेसिंग लगभग दो से ढाई गुना रखी जा सकती है। कितने गुना रखी जा सकती है? दो से ढाई गुना। ठीक है, आगे बढ़े, बड़े ध्यान से सुनना बच्चों। जो भी बच्चा अगर मेंस का बैच ज्वाइन करे, UKPSC JE, HSC Haryana JE और आपका SSC-JE और इसके अलावा जो प्रिपरेशन चल रही है UKPSC के एडवांस बैच, वो सभी ज्वाइन कर सकता है। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। किसी भी डाउट की समस्या, कोई भी डाउट आए, किसी भी डाउट की कंडीशन में आप दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, एप्लीकेशन के अंदर भी दिया गया है। ठीक है, एक बच्चा ऑफलाइन हमारे कोर्स के अंदर है, वो कुछ पूछना चाह रहा है, राहुल राज। हाँ राहुल राज पूछो, क्या डाउट है? कुछ डाउट पूछना चाह रहे हैं? ओके, देखो हमारे पास एक और फैसिलिटी है, अगर आपको कोई डाउट है आप डायरेक्ट बोल के पूछ सकते हैं हमसे, वन टू वन कम्युनिकेशन रहती है ऑनलाइन क्लासेस में, जैसे कि बच्चा घर पे कर सकता है। ठीक है, तो इवनिंग में जितनी भी क्लासेस होंगी आप डायरेक्ट मेरे से डाउट पूछ सकते हैं। ठीक है, <coughs> लेंथ, ग्रोनी की जो लंबाई है उसकी ध्यान रखना, ये लिखा है यहां पे देखो, लंबाई के दो से ढाई गुना। अगर मैं आपसे कहूं ये मेरी रिवर है और ये मेरी ग्रोनी है, अगर ग्रोनी की लंबाई एल है तो मेरी ग्रोनी की जो स्पेसिंग है वो कितनी रखी जा सकती है, दो से ढाई गुना रखी जा सकती है ऑफ लेंथ। ठीक है, ध्यान रहेगा, it can be taken two to two point five times of length. जबकि कॉन्केव बैंक पर स्पेसिंग ग्रोनी की लंबाई के इक्वल दी जाती है। जो कॉन्केव बैंक है उनमें केवल लंबाई के इक्वल, और जो स्ट्रेट है उन पर वन पॉइंट एल से लेके टू पॉइंट एल के बीच स्पेसिंग रखी जाती है। अगर मान लिया रिवर बिल्कुल स्ट्रेट है तो कितनी दूरी दूरी पर लगाएंगे ग्रोनी? ग्रोनी की जो दूरी होगी केवल वन से लेके टू एल के बीच होगी, लेंथ ऑफ द ग्रोनी के। तो सबसे ज्यादा स्पेसिंग कहां रखते हैं? कॉन्वेक्स में। उससे कम कहां रखते हैं? स्ट्रेट में। और सबसे कम स्पेसिंग कहां रखते हैं ग्रोनी के बीच में? कॉन्केव में। बात याद रहेगी सभी को? बात याद रहेगी? कोई डाउट है किसी के बच्चे का कि ग्रोनी की स्पेसिंग कितनी कितनी रखते हैं? याद रहा सभी को? क्लियर। अब आते हैं हम बच्चों लास्ट पार्ट पर, इंपरमेबल और परमेबल ग्रोनी। ग्रोनी दो प्रकार से क्लासिफाई की जा सकती है, एक इंपरमेबल होती है, एक परमेबल होती है। ठीक है, लगभग दो घंटे हो चुके हैं, हमने ग्रोनी का टॉपिक और अपना RIVER ENGINEERING का पार्ट टू लगभग खत्म कर लिया है। पांच से दस मिनट और रह गए हमारे, ठीक है, फाइव टू टेन मिनट्स और। यह ग्रोनी सॉलिड ग्रोनी या एम्बैंकमेंट ग्रोनी कहलाती है। जितनी भी सॉलिड ग्रोनी है जिनके अंदर से पानी आर पार नहीं हो सकता वो सारी इंपरमेबल ग्रोनी है। ठीक है, यह रॉकफिल या अर्दन डैम या कंक्रीट के ब्लॉक या स्टोन को उनके फेस पे लगा के बनाई जाती है। ठीक है, हेड ऑफ ग्रोनी को स्पेशल प्रोटेक्शन दिया जाता है ताकि उसे बचाया जा सके रिवर के वाटर के प्रेशर से या फिर उसके इंपैक्ट से। क्लियर। परमेबल ग्रोनी वो होती है जिसमें रेस्ट्रिक्टेड फ्लो होता है तथा यह ग्रोनी टेम्परेरी स्ट्रक्चर होती है जिसमें फ्लोटिंग बॉडीज के कारण डैमेज हो सकता है। बेसिकली अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं क्या होती है ये, आप ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, मैं आपको समझा दूंगा। अगर मैं रिवर के अक्रॉस ऐसे करके, अगर मैं रिवर के अक्रॉस ऐसे करके कोई ग्रोनी बनाऊं, इस ग्रोनी की खास बात देख रहे हो, इसके अंदर से पानी पार हो सकता है, लेकिन जब पानी यहां आएगा तो पानी अटकेगा, अटकेगा तो यहां सिल्ट छोड़ के जाएगा। तो परमेबल ग्रोनी बेसिकली सिल्ट छोड़ती है, पानी इसके अंदर से निकल जाता है, लेकिन पानी यहां अटकता है। पहले देख रहे होंगे आप सभी लोग, ये सारी ग्रोनी है जो ब्लू कलर में है, इसमें बीच बीच में आपके पास पानी के पास होने के लिए जगह है। <coughs> अलग अलग तरीके से बना सकते हैं, ट्री ग्रोनी होती है, पाइल ग्रोनी होती है, वो एडवांस बैच में डिस्कस करूंगा। खैर, एडवांटेज और डिसएडवांटेज, यह सस्ती होती है जो हमारी ये वाली ग्रोनी है परमेबल, टेम्परेरी स्ट्रक्चर है, स्टोन कम प्रयोग होते हैं, सेडिमेंट डिस्पोजल के लिए बहुत अच्छी होती है ये। परमेबल ग्रोनी अधिक स्ट्रॉन्ग नहीं होती तथा यह रिवर के अंदर फ्लोट करने वाले डेब्रिस आदि के प्रेशर को नहीं सहन कर पाती अगर तेज प्रेशर से आए। यह रिवर के अपर रीचेज में नहीं लगाई जा सकती, वहां पर बहुत प्रेशर रहेगा, वहां पर वाटर बहुत तेज रहेगा। ठीक है, बात कोई पूछनी हो तो पूछ सकते हो।
क्लियर? बैंक पिचिंग, चलो यहां पर रोकते हैं, दो घंटे हो चुके हैं। अब इसके बाद बहुत ही कम बचा है हमारा पार्ट, ठीक है, वो हम आगे अपने <clears throat> application में या फिर क्लासरूम में कवर कर लेंगे, ठीक है। आज काफी लेट हो चुके हैं, दस बज चुके हैं, दस बज के एक मिनट हो गया मेरी घड़ी में, तो आज एंड करते हैं। अगर कोई UKPSC का कोई भी बैच आप ज्वाइन करना चाहते हो, एडवांस बेसिक Haryana का कोई भी बैच ज्वाइन करना चाहते हो, Haryana के बैच के लिए लीजो ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें, लीजो एल I S O Haryana के लिए, और SSC के लिए, UKPSC के लिए, और यूके के अदर बैच कोर्सेज के लिए, और यूपी के लिए UPPSC, यूपी ट्रिपल एससी आदि एग्जाम्स के लिए एक्सेस इंजीनियर्स का बैच एप्लीकेशन डाउनलोड करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, टेलीग्राम का भी लिंक दिया गया है। ओके, एंड करते हैं आज का सेशन। ओके, गुड नाइट सभी को। अमित सैनी, सारी कहानी खत्म हो गई और तुम पूछ रहे हो ग्रोनी का एंगल 90 डिग्री होगा क्या? Okay, we are ending the session. Session end कर रहे हैं बच्चों सभी को गुड नाइट। ओके, एडवांस की फीस संजीव पटेल टू थाउजेंड रुपीज है, आप एप्लीकेशन के अंदर चेक कर सकते हैं, ठीक है। ओके, एंड कर रहे हैं। <clears throat> We are ending the session. If you have any doubt then you can ask just within two minutes. अरे स्टुअर्ट एडम, एक बारी कोचिंग में कॉल करो, बात करो, मेरे से बात करो, तब फाइनल हो जाएगा, ठीक है। अगर आप ओल्ड स्टूडेंट हो मैं कंसिडर जरूर करूंगा, ठीक है। <coughs> चलो एंड कर रहे हैं सेशन। लिंक नहीं मिल रहा है तो लिंक एक मिनट रुको, मैं डाल देता हूं, वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। लिंक मैं डाल देता हूं, एप्लीकेशन का जो लिंक है मैं आपको अभी शेयर कर रहा हूं, ठीक है, वहां से डाउनलोड कर लेना। कोई भी अगर डाउट हो तो उससे आपको मिल जाएगा। वैसे तो एक्सेस इंजीनियर्स के नाम से है एप्लीकेशन, अगर कोई लिंक नहीं मिल रहा है तो मैं ये आपके चैट बॉक्स में डाल रहा हूं, यहां से आप लिंक ले लेना, ठीक है। अगर ये लिंक आपका प्ले हो जाए तो एक बार देखना, इस लिंक से आप क्लिक करके, ये लिंक मैंने शेयर कर दिया है, अगर आपको डाउनलोड करनी है एप्लीकेशन। paper 2 का कोर्स लेना है, थाउजेंड रुपीज में है, आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सचिन, आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सारे टॉपिक इसी डिटेल में पढ़ाऊंगा, इसी डेप्थ में पढ़ाऊंगा, बहुत अपडेट कर चुके हैं हम अपने कंटेंट को, ठीक है। वो कह रहे हैं पिन किया हुआ है लिंक, वो paper 1 का, वो सॉरी RIVER ENGINEERING PART 1 का है। के एस चौहान सर जी, एडवांस बैच में जो रिकॉर्डेड वीडियो है वो सफिशिएंट है सर जी? <clears throat> बिल्कुल सफिशिएंट है के एस चौहान, टेंशन मत लो। अगर आपके साढ़े पाँच सौ छः सौ से ऊपर नंबर हैं तो आप एडवांस बैच में जो पढ़ा रहा हूँ सिर्फ वो पढ़े। अगर आपको कुछ डाउट लगेगा तो आप बताना। अगर आपने ये कंटेंट तो पढ़ ही रखा होगा ना, बेसिक वाला, तो एडवांस ये तो मैं हर बार हर साल अपने बच्चों को पढ़ाता ही हूँ, ठीक है। अब बेसिक वाला अगर आपने पढ़ रखा है, ठीक है, तो फिर एडवांस बहुत बेनिफिशियल रहने वाला है। अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो कोचिंग में कॉल कर लेना, बता देंगे, ठीक है। Okay, ending the session, good night. <coughs>